हेलो गाइस, आप लोग कैसे हैं? बहुत अच्छे होंगे guys. So welcome to another video. ये वीडियो बहुत बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल इन्फॉर्मेटिव होने वाली, क्योंकि बताओ क्यों? क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको होम पेज बताने वाली हूँ। जैसा कि कभी भी कोई भी वेबसाइट बनाने के पहले आपको अपनी होम पेज को बहुत ज़्यादा स्टनिंग एंड बहुत ब्यूटीफुल बनाना पड़ता है, क्योंकि आपकी वो होम पेज ही होती है जिससे आपके कस्टमर आपसे इंगेज होते हैं और आपके क्लाइंट बनते हैं, है ना। तो यही इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि आपके उस होम पेज में कौन-कौन से एलिमेंट्स होंगे, मतलब कि आपको कौन-कौन से सेक्शंस बनाने होंगे। सबसे पहले अगर आप एक होम पेज बना रहे हो तो आपके होम पेज पे एक स्टनिंग एंड बहुत ही अट्रैक्टिव बैनर होना चाहिए, जिसमें eye catchy headline, description and एक ब्यूटीफुल सीटीए होनी चाहिए। और उसके बाद आपके सर्विस होनी चाहिए एंड then उसके बाद आपके Portfolio होनी चाहिए एंड साथ ही साथ आप क्या सर्विस दे रहे हो वो होना चाहिए। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट, आपसे ही क्यों सर्विस लोग ले, why why you for this service, वो आपको प्रेजेंट करना है। एंड उसके बाद टेस्टिमोनियल जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि वही टेस्टिमोनियल आपके कस्टमर को, आपके क्लाइंट को एक्शन लेने के लिए बाध्य कर देगा कि आपसे ही वो सर्विस लेगा, ठीक है। तो ये पांच ऐसे एलिमेंट्स हैं, सेक्शंस हैं जो आपके होम पेज पे रहने ही चाहिए anyhow before launching a website. So guys, इस वीडियो में हम यही बात करेंगे कौन कौन से एलिमेंट्स हम डालेंगे, जैसा कि मैंने आपको बता दिया है, और उसकी डिजाइनिंग कैसी होंगी वो हम बात करने वाले हैं। एंड उसको step by step हर एक चीज़ मैं आपको डिटेल्ड में बताऊंगी, कैसे आप डिज़ाइन करो, कैसे आप आई कैची हेडलाइन, डिस्क्रिप्शंस और बाकी सारे सेक्शंस बना सकते हो। तो बने रहो इस वीडियो में ताकि आपको कंप्लीट वीडियो में होम पेज का पूरा लेआउट पता चल जाए, पूरा वायर फ्रेम पता चले, पूरा हम क्या करने वाले वो सारी चीज़ें आप डिटेल्ड में सीख सको, ताकि अब आप भी अपने वर्डप्रेस वेबसाइट को इस्तेमाल करके इंगेज, अपने कस्टमर को इंगेज कर सकते हो और कॉल टू एक्शन उन्हें दे सकते हो, ठीक है। तो चलिए हम सीखते हैं कैसे हम बनाते हैं, सारे step to step by step सब कुछ हम सीखेंगे, एक beautiful stunning eye catchy home page बनाएंगे।
सो गाइस, आपको अपने वर्डप्रेस डैशबोर्ड पे आना है और यहाँ पे आपको सबसे पहले एक थीम ले लेनी है। थीम आप चाहो तो हेलो Elementor यूज़ कर लो या आप आस्ट्रा यूज़ कर लो, ठीक है। अगर आपको नहीं पता है गाइस कि कैसे आप ये वर्डप्रेस पे थीम इंस्टॉल करते हो, कैसे एक्टिवेट करते हो, ये सारे जो ऑप्शंस मिल रहे हैं हमें, मेन्यू मिल रही है वर्डप्रेस पे, इसका मतलब क्या है, तो इसके लिए आपको बेसिक सीखना पड़ेगा वर्डप्रेस का कि आप कैसे ये सारी चीज़ें क्रिएट करोगे एंड इंस्टॉल करोगे, ये सब चीज़ का मतलब क्या है, कभी नहीं यूज़ करना चाहिए। तो इसके लिए आपको वीडियो का लिंक आई बटन में मिलेगा, तो ज़रूर उस वीडियो को देखिएगा जो एक कंप्लीट वर्डप्रेस की ट्यूटोरियल है, बेसिक टू एडवांस है, तब आपको ये वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आएगी। अगर आपको वर्डप्रेस अच्छे से आता है देन वेल एंड गुड, आप बहुत अच्छा जा रहे हो, सो ये वीडियो आपके लिए होगा। सो देखिए, इस वीडियो में हम जो है सबसे पहले एक थीम को सेटअप कर लेंगे, जैसे कि मैंने हेलो Elementor यहाँ पे लिया हुआ है, तो आप आस्ट्रा ले लीजिएगा। तो होम पेज बनाने के लिए आप तो थीम कोई भी लो, हमें तो Elementor डिज़ाइन करनी है, है ना। तो आप हेलो Elementor ले लेना या तो आस्ट्रा, यही दो मैं रिकमेंड करूँगी। तो मैंने अभी हेलो Elementor को इंस्टॉल करके एक्टिवेट किया हुआ है। उसके बाद आप प्लगइन्स पे आओगे और प्लगइन्स पे आने के बाद आपको ये चार प्लगइन्स लेने हैं, Elementor, Elementor kits. Elementor kits की अभी हम यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है, हम सिर्फ अभी Elementor का यूज़ करेंगे, इसेंशियल एड ऑन फॉर Elementor का यूज़ करेंगे, रॉयल Elementor एड ऑन्स का यूज़ करेंगे। तो ये तीन प्लगइन भी हमारी यूज़ में है एंड इसकी जो है ये हेडर फुटर डिज़ाइन करने के लिए है। तो हम इस वीडियो में सिर्फ होम पेज बनाने वाले हैं, तो ये हेडर एंड फुटर तो काम का है नहीं, बट अगर आप सीखना चाहते हो Elementor किट से हेडर एंड फुटर कैसे बनता है तो इसका लिंक आपको आई बटन मिलेगा, जहां मैंने आपको कस्टम हेडर डिज़ाइन कैसे होती है, हेडर और फुटर कैसे बनती है, वो मैंने सिखाया हुआ है। तो उसका वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगा, ठीक है। आप डिस्क्रिप्शन में भी जाओगे तो वहाँ पे सारे वीडियोस लिस्ट हो जाती हैं जो जो मैंने आई बटन में दिया हुआ है, ठीक है। तो बेसिकली अभी आपको सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट मेक श्योर आप Elementor यहाँ पर इंस्टॉल कर लो, दूसरी essential add-ons for Elementor and तीसरी है रॉयल Elementor एडॉन्स। तो ये तीन प्लगइन आपको अभी इस वीडियो में ज़रूरत है। विदाउट इन थ्री प्लगइन्स के आप होम पेज डिज़ाइन नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो ये step by step video है, इस वीडियो को अच्छे से देखिएगा और एक खूबसूरत stunning and eye catchy home page बनाएंगे। ये वीडियो बहुत ही क्लियर एंड कंसाइज होने वाली है, मतलब मैं इसमें ज़्यादा फालतू की चीज़ें नहीं पुट करने वाली हूँ, मैं वही चीज़ें बताने वाली हूँ जो मार्केटिंग की मेथड है। लाइक मार्केटिंग में हमें सबसे ज़्यादा क्या चाहिए होता है, कन्वर्जन चाहिए होती है, लीड चाहिए रहती है। हम अपने वेबसाइट को ऑप्टिमाइज़ करके अपने कस्टमर को अपने कस्टमर को ड्रॉ कर सकते हैं, अटेंशन ग्रैब कर सकते हैं ताकि वो एक्शन हमारी वेबसाइट पे आकर लें। तो हमारी वेबसाइट पे क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें होनी चाहिए वो इस वीडियो में कवर होगी और क्या क्या सेक्शन बनेंगे वो भी इम्पॉर्टेंट सेक्शंस जो होना ही है, विदाउट वो सेक्शन इंक्लूडिंग आप अपने वेबसाइट को लॉन्च नहीं कर सकते, अदरवाइज़ वो आपका मेहनत पूरा बेकार हो जाएगा वेबसाइट बनाने का। तो वेबसाइट का मकसद यही रहता है कि आप उस वेबसाइट को यूज़ करके अपने क्लाइंट को, अपने कस्टमर को लाओ, लीड जनरेट करो, ठीक है, अपने बिजनेस को स्केल करो, ठीक है। ये हमारा पर्पज़ होता है किसी भी एक मार्केटर का, किसी भी एक बिजनेस का। चलिए तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, मेक श्योर आप ये तीनों प्लगइन इंस्टॉल एक्टिवेट कर लो। सॉरी, ये Elementor, essential add-ons for Elementor and royal Elementor add-ons, ये तीन प्लगइन आपको इंस्टॉल कर लेनी है। अब आ जाओ पेजेस पे। पेजेस पे आप यहाँ पर ऐड न्यू पेज करो और यहाँ पे हम बनाएंगे होम पेज। यहाँ पे मैंने लिख दिया होम पेज, ठीक है, ये होम पेज लिख दिया और इसे एडिट विद Elementor करते हैं। सो गाइस आप देखोगे यहाँ पे हेडर फुटर बना हुआ है। तो देखो ये जो वीडियो ये आप देख पा रहे हो हेडर फुटर, तो ये वीडियो पर्टिकुलर वीडियो में थी जो डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी की वेबसाइट मैंने सिखाया था, तो उसका लिंक आपको आई बटन मिलेगा। तो अब इस वीडियो के बाद वो वीडियो देखिएगा, अभी नहीं देखिएगा, ठीक है, अभी ये देख लीजिए आप। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या करना होगा, अभी आपको बेसिकली ये सारी चीज़ें जो एलिमेंट्स है नहीं आती है गाइस, तो इसके लिए आपको Elementor आना चाहिए। तो Elementor का मैंने प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, उसका भी लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएगा आई बटन में या वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा Elementor की प्लेलिस्ट, ठीक है, जहाँ पे आप ये बेसिक टू एडवांस Elementor की एलिमेंट्स को सीख सकते हो और एक खूबसूरत सी होम डिज़ाइन कर सकते हो, अपनी वेबसाइट बना सकते हो, ठीक है। तो चलिए अभी आप यहाँ पे सेटिंग्स पे क्लिक करो, पेज सेटिंग्स पे, और यहाँ पे नीचे आ जाइए। नीचे आप देखोगे पेज लेआउट, पेज लेआउट को आपको यहाँ पर Elementor फुल विथ कर देना है। ये क्या करेगा, आपके पेज टाइटल को हाइड कर देगा और ये एक तरह से आपके जो लेआउट है उसको फुल विथ कर देगा। अदरवाइज़ क्या होता है कि आपके लेफ्ट एंड राइट से स्पेस आती है और आपकी जो डिज़ाइन है वो स्टनिंग नहीं दिखती है, ना ही वो उस तरह से क्लियर क्लियरली डिस्प्ले होती है। तो उसके लिए हम यहाँ पर हमेशा सेटिंग्स पे आकर के उसको फुल विथ करते हैं ताकि हमारा यहाँ से टाइटल चला जाए एंड हेडर फुटर दिखे और राइट साइड से और लेफ्ट साइड से हमारा स्पेस भी प्रॉपरली आए, ठीक है। तो ये होता है। चलिए उसके बाद हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पे करो, प्लस आइकन पे क्लिक करो, फ्लैश बॉक्स पे क्लिक करो। यहाँ पे सारे कंटेनर, इन सारे कंटेनर के बारे में मैंने उस Elementor के प्लेलिस्ट में बताया हुआ है। ये सारी चीज़ आपको उसी में समझ में आएंगी जब आप वो देखोगे, ठीक है। तो चलो आप यहाँ पे क्लिक कर लो सबसे पहले वाले कंटेनर पे, और इस कंटेनर पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर डिज़ाइन करना स्टार्ट करोगे। तो आपको सबसे पहले बैनर डिज़ाइन करने के लिए एक बैकग्राउंड चाहिए जो बहुत ही खूबसूरत होनी चाहिए। तो आप यहाँ पर नए टैब पे आ जाओ और यहाँ पे आप सर्च करोगे सर्कल स्क्वायर कलरफुल बैकग्राउंड, तो कुछ इस तरह की बैकग्राउंड सबको मिलेंगी, ठीक है। आप बेहतरीन से बेहतरीन बैकग्राउंड्स फ्री पिक से ले सकते हो। यहाँ पे अगर ऑल टैब्स आओ और यहाँ पे देखो फ्री पिक है, फ्री पिक पे अगर क्लिक करोगे तो यहाँ पे अलग अलग आपको डिज़ाइंस मिलेंगे, जैसे बहुत सारे आपको डिज़ाइंस यहाँ मिल जाएंगे। जैसे आप लिखोगे यहाँ पे उस तरह का डिज़ाइंस आएगा। तो यहाँ पे फ़ोटोज़ पे आप ले लेना और यहाँ पर लाइसेंस में फ्री कर दीजिएगा, तो उसी अकॉर्डिंग फ्री वाली इमेजेस यहाँ पे आपको दिखने लगेंगी। तो उसके जैसा आप यहाँ पे चाहते हो बैकग्राउंड वैसा आप यहाँ से ले लीजिएगा, ठीक है। तो कुछ बैकग्राउंड मैंने यहाँ पे लिए हुए हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ। फ्री पिक से ही लिया हुआ है, वही मैं डिज़ाइन करने वाली हूँ। तो यहाँ पे इस तरह से आपको वो जिप फाइल बना कर देगा। आपको जिप फाइल को एक्सट्रैक्ट ऑल कर लेना है और इसमें आपके जो बैकग्राउंड पड़े हुए हैं। देखो आप इसको मैं ड्रैग करके, इसको ड्रैग करके यहाँ लाती हूँ तो देखो कि ये हमारा बैकग्राउंड है। इसी तरह के बहुत सारे बैकग्राउंड आपको वहीं से मिलेंगे, आपको सिर्फ सर्च करना है, ठीक है। एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं इसे एंड इसे उठा करके इसका नाम चेंज कर देती हूँ मैं। दोनों बैकग्राउंड एक जैसा है इसीलिए वह, तो इसको भी एक्सट्रैक्ट कर दो, कर दो आप। ऐसे मैंने चार पांच लिए हुए हैं तो आप वहाँ से ले लोगे। मैंने आपको प्लेस बता दिया, आप वहाँ से ले सकते हो, ठीक है। ये सब एक जैसे ही हैं। तो फ्री पिक से आप जो डिफरेंट डिफरेंट अगर वहाँ से लोगे तो आपको बहुत खूबसूरत बैकग्राउंड्स मिल जाएंगे जो आपको बहुत पसंद आएंगे, वो हम अपने बैनर में यूज़ करने वाले हैं। और कुछ इस तरह से वेक्टर इमेजेस, वेक्टर इमेजेस भी आपको यहीं से मिल जाएंगे। अगर मैं आपको यहाँ पर बताऊँ कैसे सर्च करना है, आप सर्च करोगे पर्सन विथ लैपटॉप तो यहाँ पे बहुत सारे आपको उस तरह के वेक्टर इमेज मिल जाएगा। एंटर कर दीजिए। अब देखोगे यहाँ पे मैंने फ़ोटो किया हुआ, वेक्टर लिख कर दो, यहाँ पे वेक्टर पीएचडी वगैरह कर सकते हो एंड फ्री कर दो। उससे रिगार्डिंग आपको यहाँ पर रिलेटेड बहुत सारी इमेजेस मिलेंगे। ये फ्री वाली है, ये सारे फ्री वाले, जैसे आपने फ्री वहाँ पे क्लिक किया था तो ये देखो फ्री मिल गया। आप यहाँ से डाउनलोड करोगे एंड जी फाइल को एक्सट्रैक्ट करोगे और वहाँ से इमेज निकाल लेना आप। तो ये प्रोसेस होता है फ्री पिक को यूज़ करने का। तो इस तरह से आपको करना है गाइस। इसी तरह चार पांच इमेजेस ले लेना एंड उसके बाद डिज़ाइन करना स्टार्ट करेंगे हम। तो आप होप आपने ले लिया होगा और हम यहाँ पर उसी बैकग्राउंड को यूज़ करने वाले जो बैकग्राउंड को अभी हमने एक्सट्रैक्ट किया था। चलिए, तो आप यहाँ पे क्या करोगे, सबसे पहले सिक्स डॉट पे क्लिक करो और यहाँ पे आप सबसे पहले विद पे आ जाओ और विद पे आकर के यहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड विद दे दो। और उसके बाद स्टाइल पे आकर के यहाँ पे बैकग्राउंड टाइप पे क्लिक करोगे और यहाँ पे आपको बैकग्राउंड देना होगा। बैकग्राउंड के लिए आप अपलोड फाइल्स पे क्लिक करो and select files and there you will see यहाँ पे बैकग्राउंड बहुत सारे होंगे। ऊपर आ जाओ आप, देखो ये बैकग्राउंड आ गई और इस बैकग्राउंड को आप क्लिक करो एंड यहाँ पे आपकी बैकग्राउंड यहाँ पे आ जाएगी। सब देखो यहाँ पे बैकग्राउंड आ चुकी है और उसके बाद सेलेक्ट पर क्लिक कर दो। तो अब इसे आपको सेटअप करना पड़ेगा। जैसे आप देख रहे हो कि ये आ, उसकी जो है हाइट कम है, इसकी हाइट को बढ़ाने के लिए आप पोजीशन भी यहाँ पर सेंटर कर लो। अटैचमेंट में जो डिफ़ॉल्ट वही रहने दो और नो रिपीट कर देना है। डिस्प्ले को, डिस्प्ले साइज़ को कवर कर देना है। एंड उसके बाद हम इसके अंदर लाइक अपने जो भी हमारे हेडिंग्स होंगे वो आपके डिस्क्रिप्शंस होंगे, बटन्स होंगे, इस, इसी में आएंगे। तो उसके पहले आप यहाँ पे क्या करो, एडवांस में आकर के पैडिंग ऊपर से दे दो आप वन हंड्रेड, बॉटम से दे दो वन हंड्रेड। ग्रेट। अब आप इस प्लस वन पे क्लिक करो और यहाँ पे हेडिंग ड्रैग एंड ड्रॉप करो। अब हेडिंग ड्रैग एंड ड्रॉप किया, यहाँ पे आप अपनी आई कैची आप यहाँ पे हेडिंग लिखो। तो आ, मैं मानती हूँ कि आप एक एजेंसी ऑनर हो और आप एक अपनी एजेंसी के लिए यहाँ पे उस होम पेज को बनाना चाहते हो या आप कोई बिजनेस ऑनर हो, तो वो दो लाइन की एक ऐसी हेडलाइन आपको लिखनी है जिससे कोई भी बंदा तुरंत वो कन्वर्ट हो सके आपकी उस सर्विस को लेने के लिए। ऐसी कॉपी राइटिंग आपको करनी है। तो कॉपी राइटिंग कैसे आप कर सकते हो, कॉपी राइटिंग अच्छी से अच्छी कैसे कर सकते हो, आप निकालो, मैं आपको टिप्स देती हूँ। आप पांच ऐसे अपने कंपटीटर निकालो जहाँ पे उन्होंने अच्छे अच्छे जो हैं लाइक हेडलाइंस लिखे हुए हैं, उन्हें आपको कॉपी करना है, जस्ट सिनोनिम्स चेंज करना है। तो इस तरह से आप अपनी हेडलाइन को बहुत ही कैची बना सकते हो, ठीक है। तो आप पांच कंप्यूटर अपना देख लेना कौन है और उनके हेडलाइन को चेक करना, और चेक करने के बाद वैसा ही कॉपीराइटिंग अपने टेक्स्ट में डाल देना। कॉपीराइटिंग मतलब क्या, आप उन्हीं की हेडलाइन को चैट जीपीटी का यूज़ करके या किसी दूसरे प्लेटफॉर्म को यूज़ करके उन्हीं जैसा सिनोनिम्स बदल करके एक अच्छी सी हेडलाइन बना दो आप, वही होती है कॉपीराइटिंग, ठीक है। तो चलिए मैंने यहाँ पे ऐड किया, सपोज करो कि डिजिटल मार्केटिंग, या हम यहाँ पे लिख सकते हैं ऑप्टिमाइज। सपोज करो मैं यहाँ पे वेब डिज़ाइन का ही एक होम पेज बना रही हूँ, मतलब वेब डिज़ाइन एजेंसी का ही, तो मैं यहाँ पे ऐसे लिखूंगी ऑप्टिमाइज योर वेबसाइट, ठीक है, वेबसाइट लिखती हूँ, optimize your website to rank rank on search engine, search engine without, आप टाइम ही दे सकते हो, लाइक टाइम नहीं देते, चलो optimize your website to rank on search engine, ठीक है, ऐसा दिया। स्टाइल पे आ जाओ और सेंटर पे आकर के यहाँ पे इसका जो कलर है वो वाइट दे दो आप, और उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके ये अर्बनिस्ट मैंने डाला था, आप यहाँ पे पॉपिंस यूज़ करो, Poppins one of the best font family है, तो आप इसको यूज़ करो। एंड इसका वेट आप सेवन हंड्रेड ही रखना और यहाँ पे साइज़ इंक्रीज़ कर सकते हो, फिफ्टी फाइव दे सकते हो, और यहाँ पे कहीं पे भी बी आर टैग लगा दो, उससे क्या होगा कि वो लाइन ब्रेक होकर नीचे चली आएगी और वैसा ही कुछ हम चाहते भी हैं। चलो बी आर टैग लगा दिया और ये देखो ब्रेक होकर नीचे चली आई है। और साइज़ चाहो तो आप सिक्सटी फाइव कर दो और यहाँ पे इसे थोड़ा डिक्रीज़ करेंगे हम लोग, ये डिक्रीज़ हो गया। अभी अगर आप क्लिक करोगे यहाँ पे तो ये कुछ ऐसी आ रही है, ग्रेट, हम ऐसे ही चाहते हैं। एंड उसके बाद प्लस आइकन पे क्लिक करोगे और यहाँ टेक्स्ट एडिटर को ड्रैग एंड ड्रॉप करोगे, ये आपको टेक्स्ट लिखने में हेल्प करता है। तो टेक्स्ट क्या लिखना है वो आप यहाँ पर लिखो। तो चलो चैट जीपीटी का इस्तेमाल करते हैं, आ जाओ और यहाँ पे चैट जीपीटी ओपन करो और आप यहाँ पे बस इन्हें प्रॉम्प्ट्स दो। क्या प्रॉम्प्ट्स दोगे, राइट डिज़ाइन एजेंसी। अभी हेडलाइन क्या है, हेडलाइन आपको यहाँ पर देख लेना है, इसको कॉपी कर लो ताकि उसको समझ में आ जाए एआई को कि आप इसी हेडलाइन के ऊपर ये डिस्क्रिप्शन चाहते हैं, ठीक है, ये हो गया। तो write fifty words for headline, ऑन हेडलाइन करते हैं, on headline optimize your website to rank, इसको हटाइए। ये प्रॉम्प्ट था, ठीक है। ये इससे क्या होगा कि ये इसको इंगेज बनाएगा वो। एंड कॉल टू एक्शन, चलो ये मैंने प्रॉम्प्ट्स लिख दिया और ये यहाँ पे दे देगा, ठीक है, ग्रेट। अब इसे कॉपी कर लीजिए। कुछ ऐसे ही प्रॉम्प्ट्स आपको यहाँ पे देने हैं और उससे ये क्या करेगा, अच्छे अच्छे आपको कंटेंट बना के दे देगा, ठीक है। मैंने पेस्ट कर दिया, इसको आप स्टाइल में आओ, सेंटर में आओ और इसे वाइट कर दीजिए, ठीक है। इसकी साइज़ और इसकी फॉन्ट फैमिली आपको चेंज करनी है तो यहाँ पे आप पॉपिंस लिखिए और पॉपिंस यहाँ पे डाल दोगे आप, और उस साइज़ अगर बढ़ाना है तो आप साइज़ बढ़ा दो, ठीक है। एंड एडवांस में आकर एक चीज़ बता रही हूँ आपको, ध्यान से देखना। वीथ पे आकर इसे कस्टम करो और कस्टम करके यहाँ पे जितनी साइज़ आपको चाहिए उतना आप रखो। यहाँ पे थ्री चार लाइन में चार्ज, चार लाइन, चार लाइन में चाहिए अगर डिस्क्रिप्शन तो ऐसे रख करके ऐसे सेंटर में कर देना, ये सेंटर में आ जाएगा। ग्रेट। प्लस अगर पे क्लिक करके यहाँ पे आप बटन पे क्लिक करोगे एंड यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना और इसे आप सेंटर में ला दो। और यहाँ पे आप क्या, आ, यहाँ पे जो है आप एक्शन दे सकते हो, हो सकता है कॉन्टैक्ट अस दे दो, या आप उसे जो यूज़र है उसे आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे लेकर आओ या व्हाट्सएप चैट पे लेकर आओ, तो उसका लिंक आप, या आप चैट अस देना चाहते हो, चैट विथ अस, तो यहाँ पे आपको अपने व्हाट्सएप का लिंक दे देना है, ठीक है। ये एक ऑप्शन हुआ। दूसरा ऑप्शन हुआ कि आप अपने कॉन्टैक्ट पेज पे लेकर जाओ। कॉन्टैक्ट पेज आपको बनाने आता है, नहीं आता गाइस तो उसका, इसका लिंक आपको आई बटन मिलेगा जहाँ मैंने सिखाया हुआ कैसे आप कॉन्टैक्ट पेज बना सकते हो, ठीक है। कॉन्टैक्ट फॉर्म बनता कैसे है, चलिए तो यहाँ पे आप यहाँ पे डाल दो कॉन्टैक्ट अस, या आप कोट अस भी लिख सकते हो, जो आप यहाँ पर एक्शन कॉल टू एक्शन देना चाहो। और यहाँ पे कॉन्टैक्ट जस्ट सर्च करना अपने पेज का और यहाँ पेज क्लिक करना, पेज पे आइए, देखो लिंक आ गई अपने आप। आपको लिंक कॉपी पेस्ट भी नहीं करनी, अपने आप आ जाती है, बस आपको पेज का नाम सर्च करना होता है। स्टाइल पे आओगे और उसके बाद इसको डिज़ाइन करना होगा। डिज़ाइन करने के लिए सबसे पहले आप क्या करो, यहाँ पे अच्छी सी जो है आपको पहले तो कलर ले लेनी है। तो कलर सपोज़ करो मेरे पास एक कलर है ये वाली, इसी को मैं थोड़ा लाइट करूँगी, ठीक है। और इस कलर को सेव करना है मुझे, तो इसको प्लस अगर पे क्लिक करो और मैंने इसको न्यू कलर दे दिया नाम, जो भी थ्री टू थ्री मैंने कुछ दे दिया और सेव कर दिया, क्रिएट कर दिया। अब ये जो कलर है आपको यहाँ देखो दिख रहा होगा, ठीक है। अब ऊपर में आ जाइए आप और यहाँ पे फॉन्ट फैमिली पे आकर के इसे पॉपिंस कर दीजिए, पॉपिंस और साइज़ रहने दीजिए, ठीक है ये। और इसको कैपिटलाइज करना होगा तो ट्रांसफॉर्म में क्लिक करके अपर केस कर दीजिएगा, ठीक है, ये हो जाएगा।
एंड उसके बाद यहाँ पे आप बॉर्डर रेडियस टू दे दीजिए, ठीक है। और पैडिंग देना चाहते हो तो पैडिंग दे दीजिए वन फाइव टॉप से और पंद्रह भी बॉटम से, यहाँ ट्वेंटी यहाँ ट्वेंटी। काफ़ी छोटी लग रही है ना, थर्टी दे देते हैं, थर्टी। अब होवर भी देना है तो होवर पे क्लिक करो आप और यहाँ पे आकर के टेक्स्ट आप वाइट ही रखो, यहाँ पे क्लिक कर लो, यहाँ पर सेव नहीं है वाइट का कलर, तो फिर सेव भी कर लेना इसको, आप सेव कर सकते हो और उसके बाद ब्लैक कर दो तो इस तरह से ये हो जाएगा। आप ग्रीस डाल दो थोड़ा सा, ठीक है, या चेंज भी कर सकते हो, दूसरे कलर भी कर सकते हो इस तरह से, ठीक है। अब इसे पब्लिश करो, ये अभी हमारा बैनर बना है, ठीक है। अब बैनर में मोस्ट इंपॉर्टेंट सबसे अच्छा काम करता है वो है आपका ये हेडलाइन, उसका डिस्क्रिप्शन, और इसमें हम कुछ ऐसे इमेज लगाएंगे लगाएंगे जो इमोजी तरह काम करेगी और वो बहुत ही अच्छी होगी। सो गाइज़, हम लोग यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस का बटन बनाया था और यहाँ पे एक और बटन बनाएंगे, इसका नाम होगा डिस्कवर मोर। सो वो भी एक बटन बना सकते हैं हम लोग। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा गाइस, आप क्या करो, एक कंटेनर या ड्रैग एंड ड्रॉप करो, ठीक है। यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो कंटेनर, तो इसके अंदर ये बटन को हम डालेंगे। ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि अगर जब दो बटन चाहिए होगा तो आप यहाँ पर आपको या तो आप दो कंटेनर ले लो जिसमें एक बटन कंटेनर के अंदर दूसरी बटन भी कंटेनर के अंदर हो सकती है। बट यहाँ पे बहुत अच्छी फीचर है कि आप इसी कंटेनर में बहुत सारे मल्टीपल एलिमेंट्स रख सकते हो, ठीक है। सपोज़ जैसे कि मैं कैसे करना चाहती हूँ, जैसे आपने इस पर क्लिक किया, इसको डुप्लीकेट कर लो, ठीक है। डुप्लीकेट किया, ये नीचे चला आया। आप अगर इस पर क्लिक करोगे इस कंटेनर पे डायरेक्टली, तो अगर आप यहाँ पे रो हॉरिजॉन्टल कर दोगे तो कुछ ऐसा आ जाएगा, और इसे आप सेंटर कर दोगे और देखिए इसी में ही ये इस तरह से सेंटर में आ जाएगा, ठीक है। रो में करना है तो रो में हो गया और ये सेंटर में यहाँ चला आया। जैसे इसको कॉन्टैक्ट अस का जो टेक्स्ट है वो चेंज कर दीजिए, यहाँ पे हमने लिख दिया डिस्कवर मोर या कोटस, कुछ भी आप लिख सकते हो। डिस्कवर मोर मैंने यहाँ लिख दिया। इसमें अगर आप एक आइकॉन लगाना चाहते हो तो यहाँ आइकॉन ले लीजिए, एरो यहाँ पे सर्च करेंगे और यहाँ पे इस तरह का एरो आप ले सकते हो। इस एरो पोजीशन को आप एंड कर दीजिए, कुछ ऐसा हो जाएगा। आइकॉन स्पेसिंग हो जाएगी, यहाँ पे जितना स्पेसिंग डालना चाहोगे वो आप डाल सकते हो। तो मैंने यहाँ पे फाइव रख दिया, ठीक है। तो इस तरह से आप बना सकते हो। इसका जो है बैकग्राउंड आप चेंज कर सकते हो, उसकी बैकग्राउंड का कलर हम डाल देते हैं वाइट, ठीक है। और इसका जो टेक्स्ट कलर होगा वो हम डाल देते हैं न्यू कलर, हमारा जो था वो कलर डाल देंगे, ठीक है, ग्रेट। और यहाँ पे आप चाहो तो थोड़ी सी हम बढ़ा सकते हो, तो बाकी सारी चीज़ सही है, ग्रेट। चलिए ये हम आपका Hero Section तैयार है। उसके बाद आप यहाँ पर ब्रांड्स दिखाओगे, न्यू सेक्शन लीजिए, flex box and new container, तो यहाँ पे कंटेनर आपका आ गया। अब इस कंटेनर में आपको क्या करना है, आप ग्रिड कर लो। देखो ग्रिड में हर एक एलिमेंट्स को पकड़ते चलोगे कि आप यूज़ कैसे कर पाओगे। ग्रिड के ड्रैग एंड ड्रॉप कर लो, ठीक है। यहाँ पे अपने ब्रांड, जिस ब्रांड के साथ आपने काम कर रखा है या आप काम कर भी रहे हो तो उनके लोगों को यहाँ पुट कर दो। ऐसे कि मेरे पास एक लोगो है, इमेज को पहले ड्रैग एंड ड्रॉप कर लो और इसी इमेज पे क्लिक करके यहाँ अपलोड फाइल्स पे आकर के यहाँ पे इमेजेस डालो। तो सपोज़ ये मेरे पास एक ब्रांड है तो इसको, इस ब्रांड को मैंने यहाँ पे पुट कर दिया। इसी तरह सभी को डुप्लीकेट करते जाओ, सभी को डुप्लीकेट करते जाओ, डुप्लीकेट डुप्लीकेट। इस ग्रिड में क्या होगा ना, इस ग्रिड में आपको डुप्लीकेट मिलती जाएंगी। यहाँ पे क्लिक करो डुप्लीकेट, यहाँ पे क्लिक करो डुप्लीकेट। तब इस ग्रिड ने आपको छः यहाँ पे दे दिए हैं। लाइक अगर ग्रिड पे क्लिक करोगे तो ग्रिड यहाँ पे कस्टमाइज कस्टमाइजेबल भी है। आप चाहो तो कॉलम थ्री अभी है, इसको फोर कर सकते हो। इसको बढ़ाओ, देखो ये फोर हो जाएगा। तो ये भी आप कर सकते हो। रो अभी टू है तब इसे वन रख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे ये वन हो जाएगा। ज़ीरो करना है तो ज़ीरो कर दीजिए। तो एक्चुअली अभी इसके साथ ही इसीलिए ऐसे आ रहा है, हमें डिलीट करना पड़ेगा, ठीक है। अभी आप देखोगे तो इस तरह से आ रहा है, कस्टमाइज वे में नहीं आ रहा है। इसे आप डिलीट कर लीजिए, इसे आप हटा, हटा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए चार इस तरह से आपके ब्रांड्स नेम आ गए। सिक्स डॉट पे क्लिक करके यहाँ पे एडवांस में आइए, पैडिंग पे अनलिंक कीजिए और यहाँ पे टॉप एंड बॉटम से स्पेस दीजिए। यहाँ पे सिर्फ अपने ब्रांड्स लगा देने हैं, ठीक है, ब्रांड के लोगो लगा देना है, ये हो जाएगा। उसके बाद आप प्लस आइकन पे क्लिक करके फ्लैक्स बॉक्स पे क्लिक करोगे और न्यू सेक्शन लोगे, न्यू कंटेनर। इस कंटेनर में क्या करना है, सबसे पहले आपको क्या करना है, वीथ को ट्वेल्व हंड्रेड कर दीजिए, क्योंकि ये जो वीथ है ये रिकमेंडेड वीथ भी है, लाइक आपको इतना रखना ही चाहिए जिसकी आपकी वेबसाइट में जो कंटेंट है वो प्रॉपरली ठीक दिखते हैं, लाइक सही रहता है, इफ़ेक्टिव होता है डिज़ाइन, ठीक है। तो यहाँ पे आप प्लस आइकन पे क्लिक करो और अच्छा हाँ, सिक्स डॉट पे क्लिक कर हमेशा आप एडवांस में, ये बार बार मैं एक बीच बीच में करती भी रहूँगी, आपको भी याद रखना, हमेशा पैडिंग फिफ्टी फिफ्टी दे देना। इससे क्या एक्यूरेट आप यहाँ पे एक पैडिंग लेके चलते रहोगे सभी सेक्शन के अंदर। इस जो कंटेनर है ना, कंटेनर सेक्शन दोनों एक है, मतलब यहाँ पे कंटेनर लिखा हुआ है, तो इस कंटेनर में आपको हमेशा एडवांस में आकर पैडिंग देना ही है टॉप बॉटम से, ठीक है। क्लियर हो गया। प्लस आइकन पे आ जाओ, ड्रैग एंड ड्रॉप करो हेडिंग को और यहाँ पे लिखो what we offer for you, ठीक है। और यहाँ स्टाइल पे आकर के सेंटर में कर दीजिए। उसके बाद आप यहाँ पर टाइपोग्राफी में आकर इसकी बोल्डनेस आप चाहो तो बढ़ा लो और फैंड फॉन्ट फैमिली को पॉपिंस कर दीजिए, ठीक है।
ये हो जाएगा। अगर गाइस आप सब जगह पॉपिंस रखना चाहते हो तो उसके लिए न्यू टेक्निक्स है, वो है आप उसे पब्लिश पहले कर लीजिए अपने डिज़ाइन को। उसके लिए आना पड़ेगा आपको यहाँ पर साइट सेटिंग्स पे, और साइट सेटिंग्स में आकर के यहाँ पे आपको दिखता है ग्लोबल फॉन्ट्स। तो ग्लोबल फॉन्ट्स में आकर प्राइमरी को यहाँ पर अर्बनिस्ट है, इसे आप कर लीजिए पॉपिंस, कि बार बार आपको पॉपिंस लिखना नहीं पड़ेगा, ऑटोमेटिक चला आएगा वो। सेकेंडरी में भी आप यहाँ पे कर दो पॉपिंस, टेक्स्ट में भी कर दो आप पॉपिंस, ग्रेट। और इसी तरह एक्सेंट भी कर दो पॉपिंस, अमेजिंग। सेव चेंजेस कर दीजिए, आइए आपका सेव हो गया, सब जगह आप, आपका ये पॉपिंस आ जाएगा। क्लोज कर दीजिए। अब आपको लेना है यहाँ पे एक डिवाइडर, तो यहाँ पे इसे आ जाने दीजिए। हम्म, अभी ड्रैग एंड ड्रॉप करके आप नीचे आइए, यहाँ पे नीचे कहाँ रुके, ड्रैग करिए नीचे, टेक्स्ट एडिटर को ड्रैग एंड ड्रॉप करके इस हेडिंग के नीचे लेकर आइए, क्लिक, और ये आपका हेडिंग यहाँ पे चला आया। अब इस हेडिंग के अंदर आप क्या लिखना चाहते हो, what we offer for you, मतलब यहाँ पे आप क्या ऑफर करने जा रहे हैं, तो इसमें आप खुद से भी लिख सकते हो। चलिए हम लिखते हैं that converts, that convert people. आप थोड़ी कंप्यूटर साइड को भी देखना, क्योंकि कंटेंट उनके अकॉर्डिंग अगर आप लिखोगे तो थोड़ा और ज़्यादा कन्वर्टिंग लिख सकते हो, ठीक है। वैसे मैं कॉपीराइटर नहीं हूँ, but yes <laughs> we can do it. अपने कंप्यूटर को देखकर फॉलो करके हम लिख सकते हैं अच्छे अच्छे राइटिंग्स। तो इसे आप सेंटर करके एडवांस में आइए, देखिए ऑलरेडी ये पॉपिंस में चला आया है। आप क्लिक करके देखोगे, देखो पॉपिंस में चला आया। कस्टम ये जो ग्लोबल है ना, इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे टेक्स्ट है, ये ऑलरेडी आपकी टेक्स्ट जो थी पॉपिंस में थी। एडवांस में आइए और यहाँ पे आप देखोगे वीद, वीद को आप कस्टम कर दीजिए और यहाँ से आप इसको जितना आपको चाहिए, तीन लाइन में चाहिए, दो लाइन में चाहिए, वो आप यहाँ पे हैंड करके करके और अलाइन सेल्फ सेंटर कर दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे एक आप डिवाइडर लीजिएगा, यहाँ पे प्लस अगर क्लिक करो सारे एलिमेंट्स दिखने लगते हैं। डिवाइडर को ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ लाइएगा इस हेडिंग के नीचे, और इसको आप ट्वेंटी, ट्वेंटी या फिफ्टीन कर दीजिए। फिफ्टीन करके सेंटर कीजिए, स्टाइल पे आइए, यहाँ पे इसको दो कर दीजिए। इसका कलर हमने सेव किया था न्यू कलर, वो कर देना है और इसको ज़ीरो कर दीजिए। स्पेस हमें नहीं चाहिए, गैप नहीं रहनी चाहिए हमारे, ठीक है। आप चाहो तो इसको और छोटा कर लो, बहुत बड़ा ही लग रहा है, टेन कर लीजिए और वीद को हम थ्री कर लेते हैं। आप इस पर क्लिक करके देखिए, अमेजिंग, ठीक है, ओके। एंड उसके बाद आप नया डिज़ाइन करने वाले हैं जो शायद आपने सीखा होगा। चलिए आप प्लस आइकन पे आ जाओगे और उसके बाद आप यहाँ पर इस कंटेनर को ड्रैग ड्रॉप कर दोगे अपने इस टेक्स्ट के नीचे।
ये हो जाएगा। होने के बाद प्लस आइकन पे आप क्लिक करो एंड उसके अंदर आप ये कंटेनर ले लीजिए। इस कंटेनर के अंदर आपको एक दो और कंटेनर ले लेने हैं, ठीक है। ऐसा आपने तीन कंटेनर ले लिया। तीनों कंटेनर को आपको रो में कर लेना है, रो हॉरिजॉन्टल में कर लेना है इस तरह से, ठीक है। ये हो गया। एंड प्लस आइकन पे क्लिक करके आपको यहाँ पे फिर से कंटेनर लेना है। इस कंटेनर के अंदर आपको ले लेना है इमेज, इमेज बॉक्स, जिसके अंदर हम आइकॉन और टेक्स्ट यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे इमेज हम लेंगे कुछ आइकॉन्स, जो आइकॉन्स आपको मिल सकते हैं फ्लैट आइकॉन्स में। आप यहाँ पे आओगे एंड यहाँ पे flat icon dot com search करोगे और उसके बाद आप यहाँ पे सर्च करो पज़ल और आपको इस तरह से अमेजिंग पज़ल्स मिलने लगेंगे आपको गाइस। आप क्लिक करो कोई भी और इसको चेंज करना होगा कलर, एडिट आइकॉन पे क्लिक करो एंड यहाँ से चूज़ न्यू कलर। कलर हमारे पास ऑलरेडी सेट है। इसके लिए क्या करना है, आप आ जाओ स्टाइल पे और कंटेंट में आ जाओ, कलर लेना है ना, तो कलर ये ग्लोबल पे आकर के न्यू कलर एंड इसको कॉपी कर लीजिए। कॉपी करके आ जाइए यहाँ पे, यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। देखिए कलर आ गया है। इसे आप डाउनलोड पे क्लिक करिए, पीएनजी पे क्लिक करिए, जो साइज़ चाहिए आप वो क्लिक करके फिर डाउनलोड। बहुत ईजी है गाइज, इस, इस स्टेप को आपको फॉलो करना है, ठीक है। फॉलो करते हुए आप ये फ्लैट आइकॉन से अमेजिंग से अमेजिंग आइकॉन्स डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो हमने डाउनलोड कर लिया। आ जाओ कंटेंट पे और यहाँ से इमेज पे क्लिक करके अपलोड फाइल्स पे और सेलेक्ट फाइल्स एंड यहाँ पे आपको ले लेना इमेज। तो हमने ये इमेज ले लिया, सेलेक्ट कर लो और उसके बाद यहाँ पे कंटेंट लिखने हैं टाइटल्स में। टाइटल में हम यहाँ पर लिखेंगे इंटरैक्टिव, इंटरैक्टिव यूआई। उसके बाद हम कुछ यहाँ पर टेक्स्ट लिख सकते हैं, we provide wonderful UI design, just ऐसे हमने लिखा। और भी बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हो, मैंने अभी सिर्फ एक लाइन ही लिखा है, आप लिख लीजिएगा। इमेज पे आइए, इमेज को छोटी कीजिए आप, ठीक है, इसको इमेज को छोटी कीजिए, फिफ्टीन कर दीजिए। एंड उसके बाद नीचे आइए, कंटेंट में आइए, कंटेंट में हम ब्लैक रखेंगे कलर, प्राइमरी सेलेक्ट कर लीजिए और इसकी साइज़ हम छोटी रखेंगे, इसको कर लीजिए सिक्स हंड्रेड, वेट हम सिक्स हंड्रेड रखेंगे और इसको ट्वेंटी टू, ठीक है, ट्वेंटी टू, ट्वेंटी करते हैं। अमेजिंग। एंड देन डिस्क्रिप्शन तो ऑलरेडी आपकी ब्लैक में है, नहीं होगी तो ब्लैक कर लीजिएगा। और टाइपोग्राफी भी ऑलरेडी सेलेक्टेड है आपकी टेक्स्ट, क्योंकि हमने सेव रखा था इसीलिए वो ऑलरेडी सेलेक्ट हो जाती है। तो आपको यहाँ पर टेक्स्ट रख लेना है। ग्रेट। अब कंटेंट में नहीं, स्टाइल में आकर के ये जो बॉक्स है ना, बॉक्स की इमेज स्पेसिंग को आप थोड़ा कम कीजिए, यहाँ पे फाइव रख दीजिए और कंटेंट स्पेसिंग इसको फाइव रखिए।
ग्रेट, इसी को आप डुप्लीकेट कर लीजिए। कर लिया आपने डुप्लीकेट, सेम इसी को कॉपी कीजिए और यहाँ के पेस्ट कर दीजिए, इसके भी डुप्लीकेट, बस आपको कंटेंट चेंज करना है। अब इमेज को क्लिक करो और इमेज यहाँ से लेते जाओ। मैंने ऑलरेडी बहुत सारी इमेजेस सेव कर रखी हैं, उस इमेज को मैं यूज़ कर लूँगी, ठीक है। और सभी के यहाँ पर कंटेंट चेंज होती जाएगी। तो यहाँ पे आप लिख सकती हो easy to use, easy to use, ठीक है। और यहाँ पे कुछ कंटेंट, इसी तरह यहाँ पे भी चेंज करते जाओ, अपलोड फाइल्स, और यहाँ पे इनको आप ले लो, सेलेक्ट, और यहाँ पे भी, ठीक है ना, यहाँ पे ले लिया। इसको और डार्क रखना चाहिए था हम लोग को, तो मैंने थोड़ा लाइट ले लिया, आप डार्क रख लीजिएगा। अब यहाँ पे एक आपको और लेना है इमेज, जो इमेज वेक्टर इमेज होगा, ठीक है। वेक्टर इमेज कैसी आएगी चलिए देखते हैं। यहाँ पे आ जाओ, फ्लैट आइकॉन से ही लेंगे हम लोग। यहाँ पे लिखेंगे रॉकेट। थोड़ी सी आपको यहाँ पे वेक्टर्स इमेजेस का भी यूज़ करना, वो बहुत ज़्यादा वर्क करता है। तो यहाँ पे देखिए वेक्टर इमेज आ रहा है, इसी से रिलेटेड आपको वेक्टर इमेजेस ले लेना है जो आपको अच्छा लगे। तो मुझे ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है, इसे पीएनजी डाउनलोड, फ्री डाउनलोड कर लेते हैं, ठीक है। और इसको हम लोग लेते हैं, यहाँ पे क्लिक करो और यहाँ पे इमेज ड्रैग एंड ड्रॉप कर दीजिए। प्लस आइकन पे क्लिक करिए, upload files and select files and आपकी इमेज यहाँ पे चली आई। एंड उसके बाद आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। अमेजिंग, देखिए आ गया ना। अब आपको क्या काम करना है, सभी कंटेनर का जो है जस्टिफाई कंटेंट सेंटर रख देना है सबका, ठीक है। सभी का कंटेनर पे क्लिक करके जस्टिफाइड कंटेंट सेंटर, तो कुछ इस तरह से डिज़ाइन आपकी बनेगी। अगर आप यहाँ पर स्पेसर डालोगे, जैसे कि स्पेसर कहाँ पे डालोगे आप, यहाँ पे बीच में, इसके बाद, ठीक है। तो ये और डिज़ाइन को आपको इन्हेंस करेगी और कुछ कंटेंट भी डाल दोगे इस, इसमें थोड़ी सी एक लाइन और बढ़ा दोगे और ये डिज़ाइन बेहतरीन दिखेगी, ठीक है। तो इस तरह से आप what we offer for you आप डिज़ाइन बना सकते हो। ग्रेट। सो अब हम बनाएंगे यहाँ पे इफेक्टिव अबाउट, जो ज़्यादा ही क्रिएटिव होगी। प्लस आइकन पे क्लिक करके यहाँ फ्लैक्स बॉक्स लेंगे और यहाँ कंटेनर, और इस कंटेनर को कर दीजिए वीथ को 1200 एंड इसके बाद आप एडवांस में आओगे, पैडिंग को अनलिंक करोगे और टॉप एंड बॉटम से 50-50 स्पेसिंग, ठीक है। प्लस आइकन पे क्लिक करके यहाँ पे आप कंटेनर को ड्रैग एंड ड्रॉप कीजिए। अब इस कंटेनर के अंदर आपकी आएगी कंटेनर, ओके। एंड ये कंटेनर जो है इसमें आपकी रो होगी इस तरह से, एंड जो आपने अंदर लिया हुआ है उसको डुप्लीकेट कर दीजिए, तो यहाँ एक कंटेनर, यहाँ एक कंटेनर आ जाएगा, ठीक है। इस कंटेनर के अंदर इमेज होगी और इस कंटेनर के अंदर उसके कंटेंट होंगे। मतलब ये एक तरह से अबाउट का हमारा सेक्शन बन रहा है। तो यहाँ पे आप हेडिंग ले लो, उसके बाद प्लस आइकन पे क्लिक करो, यहाँ पे आ जाएगा टेक्स्ट एडिटर। उसके बाद हम यहाँ पर प्लस आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप लोगे कंटेनर, ठीक है, एक कंटेनर ले लिया, प्लस आइकन पे क्लिक किया आपने और यहाँ ले लिया ग्रिड। अब इस ग्रिड में आपके तीन कॉलम होंगे बट रो आपके ज़ीरो होंगे, ठीक है। मतलब ज़ीरो मतलब कि एक ही एक ही में होगा। मतलब यहाँ पे आपके प्लस आइकन पे क्लिक करो और यहाँ पे आपकी आ जाएगी काउंटर, ठीक है। काउंटर तीन होंगे यहाँ पे इस तरह के। इसको आप डुप्लीकेट कर लो, डुप्लीकेट और ये डुप्लीकेट, तीन काउंटर बनेंगे यहाँ पे। अब इसका डिज़ाइन अभी हम करने वाले हैं। अब इसमें इमेज में क्या चाहिए होगी आपको, यहाँ पे इमेज में एक ट्रांसपेरेंट आपके इस कंपनी या एजेंसी के जो वेबसाइट डिज़ाइन एजेंसी या कोई भी एजेंसी है उसका यहाँ पे फ़ोटो चाहिए। अगर फ़ोटो नहीं देख पा दे पाते हो तो वेक्टर इमेज दे दो। तो आ जाओ अपने फ्लैट आइकॉन पे, या आप फ्री पिक पे आ जाओ, जो मैंने आपकी इसके पहले ही वेबसाइट बनाई थी, वेबसाइट बताई थी आपको, फ्री पिक डॉट कॉम। यहाँ पे आप आओगे, यहाँ में अमेजिंग अमेजिंग वेक्टर्स मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आप लिखोगे मैन, सर्च कर दो आप, मैन लिख दो, सर्च करोगे, या प्रोफेशनल मैन भी लिख सकते हो, फ़ोटो दो और यहाँ पे देखोगे आ जाएगा। पीएचडी भी डाल सकते थे। देखो अमेजिंग अमेजिंग यहाँ वेक्टर्स ऑलरेडी प्रेजेंट्स हैं, तो आप जो चाहते हो आप यहाँ से दे सकते हो। देखो तो हम यहाँ पे ये दे सकते हैं या ये दे सकते हैं, तो देखते हैं कौन सा अच्छा लगेगा हमें। तो हम ये वाला देते हैं, ठीक है, ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है ना, ग्रेट। चलिए इसको डाउनलोड कर लीजिए, फ्री डाउनलोड। और आ जाइए अपने डिज़ाइन पे और यहाँ पे क्लिक करिए इमेज पे और अपलोड फाइल्स, सेलेक्ट फाइल्स और इसको सेलेक्ट कर लीजिए, इसे आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो देखिए इमेज आ गया और ये सारे कंटेंट को आप क्लिक करके इसे आप सेंटर कर लीजिए। यहाँ पे कंटेनर पे क्लिक करोगे आप और जस्टिफाई कंटेंट सेंटर। अब यहाँ पे हम कंटेंट डालने वाले हैं, कंटेंट क्या रहेगा चलिए डालते हैं। वी आर, हम ऐसे पहले लिखते हैं we are here to give you effective ideas, ठीक है। अब इसको अच्छे से अलाइन करने के लिए स्टाइल पे आ जाओ और यहाँ पे इसको आप ट्रांसफॉर्म कैपिटलाइज कर दीजिए। और बाकी चीज़ें तो सही हैं, पॉपिंस हैं, फोर्टी फाइव, सेवन हंड्रेड, वेट वगैरह सब कुछ सही है। आप चाहो तो बस लाइन हाइट कम कर दीजिए, लाइन हाइट वन पॉइंट टू, ठीक है। उसके बाद ये जो कंटेंट है डिस्क्रिप्शन को आप एआई के थ्रू लिखवा सकते हो। क्लिक करो यहाँ पे राइट विथ एआई, और यहाँ पे आपको देना पड़ेगा प्रॉम्प्ट्स। तो यहाँ पे सजेस्ट प्रॉम्प्ट्स, तो यहाँ पे राइट प्रोडक्शन डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है, तो मैंने उस पर क्लिक किया और यहाँ पे मैं लिखने जा रही हूँ। तो यहाँ पे राइट लिखती हूँ, write thirty words words about web design agency. So मैंने ऑलरेडी एआई का यूज़ कर लिया है, इसीलिए यहाँ पे इस तरह से दिखा रहा है। आप यही डाल करके देख सकते हो, ठीक है। तो मुझे ऐसे ही बार बार दिखाएगा। एक बार मैं ट्राई करती हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे देखो लिख दिया है प्रॉम्प्ट एंड इंटर। तो यहाँ पे देखो रिस्पॉन्स वन रिस्पॉन्स टू आया है, जो आपको अच्छा लगेगा वो आप ले सकते हो। तो मैं सेकंड वाली लेती हूँ, ठीक है। एंड इसे कॉपी करके यहाँ पे आऊँगी, टेक्स्ट पे क्लिक करना आप और यहाँ पे पेस्ट, ठीक है। यहाँ पे ये आपकी डिस्क्रिप्शन तैयार है। अब क्लिक करो यहाँ पे, यहाँ पे हम क्लाइंट्स हैप्पी क्लाइंट्स लिखेंगे एक तरह से। तो हमारे हैप्पी क्लाइंट्स फिफ्टी प्लस हैं, तो फिफ्टी लिख करके आप सफिक्स में प्लस लगा दो, तो इस तरह से काउंटर आएगा। और यहाँ पे हम लिख देंगे हैप्पी क्लाइंट्स, हैप्पी क्लाइंट्स। और स्टाइल पे आएंगे, स्टाइल पे आकर के इन सबको हम डिज़ाइन करेंगे। टाइटल पोजीशन आप रखो बिफोर या आप आफ्टर भी रख सकते हो, कुछ ऐसा। उसके बाद सेंटर रख दीजिए आप, टाइटल हॉरिजॉन्टल सेंटर, नंबर भी सेंटर में रहेगा। उसके बाद नंबर पे क्लिक करोगे, यहाँ पे नंबर को आप एडिट कर सकते हो, तो नंबर को आप यहाँ पे सिक्सटी फाइव कर दीजिए, ओके। एंड टाइटल को क्लिक करो और टाइटल पे आप यहाँ पे इसका कलर जो है आप ये कलर रख लो, और इसकी साइज़ जो है आप इसको साइज़ एटीन कर दीजिए एंड इसको फाइव हंड्रेड कर दीजिए, या नहीं तो हम इसे कर लेते हैं ब्लैक और नंबर को कर लेते हैं ऑरेंज, ठीक है। डार्क कर लीजिएगा थोड़ा, और इसको कॉपी करके यहाँ पे जस्ट पेस्ट स्टाइल करिए, यहाँ पे भी पेस्ट स्टाइल। और यहाँ पे सिर्फ क्या करना है, नंबर चेंज करके आपको यहाँ पे लिख देना है, इफ एक्सपीरियंस लिखना है, मेंबर्स लिख सकते हो आप, ठीक है। यहाँ पे सफिक्स में प्लस लगा दो और यहाँ पे लिख सकते हो एक्टिव मेंबर, ठीक है। और उसके बाद इस पर क्लिक करो, तो यहाँ पे हमने लिख दिया फाइव प्लस ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस, या सिर्फ एक्सपीरियंस लिखते हैं, ग्रेट, ठीक है, अमेजिंग। और इसको हम सिक्सटी कर लेते हैं, ज़्यादा ही लग रहा है, इसको सिक्सटीन कर देते, ठीक है। तो इस तरह से आप बना सकते हो। अब हम नेक्स्ट सेक्शन पे आते हैं, प्लस आइकन पे क्लिक करो, फ्लैश बॉक्स पे और नए कंटेनर पे। तो यहाँ पे क्या करने वाले हैं हम, एडवांस में आकर के सबसे पहले पैडिंग को ज़ीरो कर दीजिए और इसके अंदर आप स्टाइल पे आकर के यहाँ इसके बैकग्राउंड में कलर लीजिए, ये वाली, एंड इसके अंदर प्लस आइकन पे क्लिक करो और यहाँ पे हम लेने वाले हैं कंटेनर, ठीक है। इस कंटेनर के अंदर हम लेने वाले हैं दो और कंटेनर, ड्रैग ड्रॉप, ठीक है। इसको डुप्लीकेट कर लीजिए और फिर इसका जो अलाइनमेंट होगा, लाइक उसको अलाइन करेंगे तो हो जाएगा रो में। क्लिक करो आप मेन कंटेनर पे, ठीक है। आप यहाँ पे नेविगेटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो, ऐसे रो में कर दीजिए। पहले रो में आपका टेक्स्ट आ जाएगा ड्रैग एंड ड्रॉप, और दूसरे टेक्स्ट जो दूसरी कंटेनर है वहाँ पे आ जाएगा बटन ड्रैग एंड ड्रॉप, ठीक है। और उसका इसको जस्ट इसको थोड़ा सा यहाँ पे क्लिक करेंगे पहले और यहाँ लिखेंगे जो हम लिखना चाहते हैं। हम लिखना चाहते हैं get a free consultation. Call, अगर कॉल के लिए कॉल बुक करना चाहते हो वो आप लगा सकते हो। गेट अ फ्री कंसल्टेशन, इसको थोड़ा डिज़ाइन करते हैं। डिज़ाइन के लिए सबसे पहले आप वाइट कलर ले लो, यहाँ पे इसकी जो टेक्स्ट कलर होगी वाइट होगी। इसको आप लिख कर दिए सेंटर में और इसको हम थोड़ा बिग करेंगे, इसको हम कर देंगे सिक्सटी नहीं तो फिफ्टी फाइव और इसको सेवन हंड्रेड रहने देते हैं। और everything will be in capital upper case. उसके बाद इसमें नंबर डालेंगे हम, आप टेक्स्ट में नंबर डाल दीजिए। हम्म, ये डाल दिया, यहाँ पे लिखो आप नंबर नाइन वन प्लस, ठीक है, नंबर लिखा। अब इसका जो लिंक बनाना है ना, वो लिंक आप कैसे बनाओगे देखो, आप फ़ोन करना है ना तो आप इसका लिंक होता है। चलिए यहाँ पे आप लिखेंगे ऑन नंबर लिंक, ऐसे सर्च करना तो यहाँ पे हाइपर लिंक्स बनी हुई आ जाती है। देखिए आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको मेल टू और यहाँ पे कॉल का भी हाइपर लिंक बना हुआ आता है, ये रहा। तो यहाँ पे सिर्फ क्या करना है, ये जो टेल है इसको लेकर के नंबर लिख देना, अपना नंबर। तो इसको आप कॉपी कर लीजिए और ये सिर्फ फ़ोन पे जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे लिख दिया और ये नंबर आपने जो लिखा है इसे आप कॉपी करके या इसको हटा दीजिए। ये जो नंबर आपने टेन के लिखा हुआ है इसे आप यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, तो ये अपने आप उस नंबर पे कॉल चल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे इस स्टाइल पे आकर इसे स्ट्रेच कर लीजिए और इसे हम लोग यहाँ से ऐसे ड्रैग करके लेकर आएंगे यहाँ पे, इसको और थोड़ा लेकर आएंगे, ठीक है। यहाँ पे और इसकी साइज़ एक्सेंट में तो ऑलरेडी है, लेकिन हम थोड़ा इसको बिग करेंगे, ट्वेंटी कर देंगे और इसको हम सिक्स हंड्रेड कर देंगे। साइज़ आप इसको ठीक है, साइज़ सही है। यहाँ पे इसका जो है ट्वेंटी टॉप बॉटम से और लाइक जो लेफ़्ट एंड राइट से वो तो सही ही है। और यहाँ पे रेडियस फाइव, ठीक है। और सबको आपको कंटेनर पे क्लिक करके कर लेना है जस्टिफाई कंटेंट सेंटर, और इस पर भी क्लिक कर जस्टिफाई कंटेंट सेंटर, ठीक है। अब आप देखोगे, देखो ठीक है। अगर कोई क्लिक करेगा तो डायरेक्ट वो कॉल पे चला जाएगा, वो कॉल पे उसको लेकर जाएगा, ठीक है। और आप अगर इस, इस कंटेंट को रखना चाहते हो लेफ्ट में तो यहाँ पे इसको लेफ्ट में कर लीजिएगा, ठीक है, ये हो जाएगा। सो हम यहाँ पे नया सेक्शन बनाने वाले हैं। सो आप यहाँ पर प्लस आइकन पे क्लिक करके फ्लैश बॉक्स ले लीजिए और कंटेनर ले लीजिए। उसके बाद आपको पता ही है कि एडवांस पे आकर यहाँ पे पैडिंग में टॉप एंड बॉटम से फिफ्टी फिफ्टी आपको पैडिंग दे देना है। लेआउट पे आकर के आप यहाँ पर ट्वेल्व हंड्रेड विथ कर दीजिए। देन प्लस आइकन पे क्लिक करके heading drag and drop and यहाँ पे हेडिंग में आप लिखिए ग्रेट आइडिया, ठीक है। एंड इसको स्टाइल पे आकर के आप इसे सेंटर कीजिए और यहाँ पे क्लिक करके पेंसिल आइकन पे टाइपोग्राफी पे ट्रांसफॉर्म कैपिटलाइज कर दीजिए। ग्रेट। प्लस आइकन पे क्लिक कीजिए, text editor drag and drop कीजिए यहाँ पे और यहाँ पे जो टेक्स्ट लिखना है वो आप लिख दीजिएगा। मैं यहाँ पे स्टाइल पे क्लिक करती हूँ, एडवांस पे आती हूँ और यहाँ पे आपको कस्टम कर लेना है और इसको जितना आप रखना चाहते हो टू लाइन्स में रख करके इसे सेंटर कर लीजिएगा, अलाइनमेंट सेल्फ सेंटर। अब इसमें जो कंटेंट है वो आपको चैट जीपीटी से लिखवानी है और साथ ही साथ आप कंप्यूटर को भी ध्यान दोगे, ठीक है। प्रॉम्प्ट्स कुछ ऐसे ही आप लिखोगे, लाइक जहाँ पे जो टेक्स्ट लिखना है उसके अकॉर्डिंग आपको प्रॉम्प्ट्स देनी है, like get idea to your projects. तो यहाँ पे कुछ ऐसे ही आई कैची वाली जो है यहाँ पे सेंटेंस लिखना होगा आपको। उसके बाद आप यहाँ पे प्लस आइकन पे क्लिक करो, उसके बाद कंटेनर ड्रैग एंड ड्रॉप करिए यहाँ पे एंड इसके अंदर आपको लेना है दो कंटेनर, ड्रैग एंड ड्रॉप कीजिए और इसके अंदर ही ऐड न्यू कंटेनर कर लेना है एंड मेन कंटेनर जो आपने इसके पहले लिया था उसे रो में कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ हमारी आएगी इमेज एंड उसके बाद इस प्लस आइकन पे क्लिक करके हम लेंगे एक हेडिंग, उसके बाद लेंगे हम प्लस आइकन पे क्लिक करो यहाँ पे एलिमेंट्स के लिए और यहाँ पे आ जाइए टेक्स्ट। उसके बाद आप ले लोगे यहाँ पे आती है प्रोग्रेस बार, तो यहाँ पे देखो प्रोग्रेस बार आ रही है, इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर लीजिए। तो इस प्रोग्रेस बार को भी हम यूज़ करने वाले हैं। अभी इमेज के लिए हम क्या करेंगे, इमेज के लिए आप आ जाओ अपने यहाँ पे और यहाँ पे फ्री फ्री पिक में ही फ्री पिक में आकर सर्च करिए मैन थिंकिंग और ये वेक्टर इमेज होगी, ठीक है ना। थिंकिंग या मार्केटिंग रिलेटेड कोई इमेज आपको ले लेनी है यहाँ पे, वेक्टर इमेज। तो वेक्टर पे क्लिक करोगे और फ्री पे क्लिक करोगे तो चली आएंगी। एक मिनट बैक करते हैं और यहाँ पे वेक्टर करते हैं। तो वेक्टर से रिलेटेड देखो यहाँ बहुत सारी इमेजेस आ गई हैं, आप ये क्लिक कर लो फर्स्ट वाली और डाउनलोड कर लीजिए। इससे रिलेटेड और भी इमेज आपको नीचे दिखेंगी, आपको और पसंद आती है तो वो भी आप डाउनलोड यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। बहुत सारी इमेजेस हैं तो आप ये इमेजेस देख करके डाउनलोड कर लेना आप, ठीक है। तो आई थिंक ये डाउनलोड हो गई है, हम्म, डाउनलोड हो गई है। आप आ जाइए यहाँ पे अपने फाइल एक्सप्लोरर पे, इसे आपको एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। डाउनलोड्स पे आ जाइए और यहाँ पे क्लिक करके एक्सट्रैक्ट ऑल कर लीजिए एंड एक्सट्रैक्ट, और ये हो जाएगा। और उसका इमेज को बाहर निकालना पड़ेगा, या तो आप यहीं पे रहने दो, कोई दिक्कत नहीं है। आ जाइए यहाँ पे, क्लिक कीजिए इमेज पे, फिर अपलोड फाइल्स पे, सेलेक्ट फाइल्स, और उसके बाद आपने जो एक्सट्रैक्ट किया था ये रहा और ये इमेज। फिर ये जस्ट अपलोड हो रहा है और उसके बाद हम सेलेक्ट कर लेंगे इसे। हम्म, ठीक है, सेलेक्ट कर लीजिए और ये इमेज आपकी यहाँ पे चली आई है। अब यहाँ पे आप लिखोगे मोमेंट, ठीक है, इस स्टाइल पे आकर जैसे से आपको कैपिटलाइज कर लेना है, ठीक है, ग्रेट, ठीक है। और यहाँ पे कुछ टेक्स्ट लिख देने हैं और ये हम सजाने वाले हैं माई स्किल्स को। तो यहाँ माई स्किल्स है, यहाँ पे हम लिखते हैं वेब डिज़ाइन, ठीक है, वेब डिज़ाइन लिख देंगे। और यहाँ पे इसके अंदर भी वेब डिज़ाइन ही रहेगी। कितना परसेंट रहेगा, 95 या 96, 8 जो लिखना चाहते हो, ठीक है, वो आपको दिखा देना है। स्टाइल पे आ जाओ और यहाँ पे हाइट अपने आप पे डिपेंड करते हैं कितना रखना चाहते हो। तो मैं यहाँ पे रखती हूँ 25, ठीक है। रेडियस आप यहाँ पे रख सकते हो 5 या आप रख सकते हो 30, ठीक है, ये रख सकते हो। एंड then इसका कलर देना होगा आपको, तो कलर हम यहाँ पे ये यूज़ करते हैं और इनर टेक्स्ट का कलर तो वाइट रहने देते हैं, वाइट रहेगी। टाइटल स्टाइल, टाइटल को हम यहाँ पे फोर्टीन लिख, फोर्टीन कर देते हैं, ठीक है, और इसको बोल्ड कर देते हैं, ग्रेट, ठीक है, अमेजिंग। उसके बाद ये जो प्रोग्रेस वाला था इसको थोड़ा सा ये ऐसा कलर करते हैं और इसको सिर्फ आपको डुप्लीकेट करना है, डुप्लीकेट, और सब में आपको चेंज कर लेना है। यहाँ पे इसको कर देते हैं 87 और इसको कर देंगे SEO और इनर टेक्स्ट भी SEO, और इस वाले में भी क्लिक करके यहाँ पे आप ग्राफिक्स डाल सकते हो। ग्राफिक्स आपके डिज़ाइन से रिलेटेड ही होता है, तो यहाँ पे आप ग्राफिक्स डाल सकते हो, UI UX डिज़ाइनर, ठीक है, ये आप डाल सकते हो। ये हो जाएगा गाइस, इसमें आप नंबर चेंज कर लीजिए, ठीक है। एंड यहाँ पे क्लिक करके कंटेनर को कर देना है यहाँ पे जस्टिफाई कंटेंट सेंटर में, अमेजिंग, ठीक है। इस तरह से आपने ये सेक्शन बना लिया।
अब इसके बाद हम बनाने वाले गाइस यहाँ पे सो उसके बाद गाइस हम यहाँ प्लस वन क्लिक करेंगे, फ्लैक्स बॉक्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक नया सेक्शन लेंगे और इसके अंदर आप आ जाइए स्टाइल पे। यहाँ पे एक आप बैकग्राउंड ले लीजिएगा, जैसे कि हमने वो बैकग्राउंड ली थी ये वाली, इसी से रिलेटेड और भी बैकग्राउंड्स हमारे पास थे तो वो आप बैकग्राउंड ले लेना। मैं अभी फ़िलहाल इसी को लेती हूँ और लेआउट पे आकर के मैं इसकी हाइट को इंक्रीज़ करती हूँ, ठीक है, फोर हंड्रेड कर देते हैं। स्टाइल पे आते हैं एंड यहाँ पे आकर के इसे सेंटर सेंटर और फिर इसके बाद इसको नो रिपीट एंड कवर, ठीक है। और इस प्लस अगर क्लिक करके हेडिंग ड्रैग एंड ड्रॉप और इसमें आप लिख सकते हो वी Provide, अगर आपको दूसरे पेज पे भेजना है तो, ठीक है, उसके लिए मैंने डिज़ाइन बनाया सर्विस फॉर वीडियो। एंड आप यहाँ पे स्टाइल पे आकर के टैपोग्राफी पे क्लिक करके ट्रांसफॉर्म को कैपिटलाइज कर दीजिएगा, सेंटर एंड इसका कलर वाइट। आप सिक्स डॉट पे क्लिक करके एडवांस पे क्लिक कर लेना और यहाँ पे हमने पैडिंग नहीं दिया था, इससे पैडिंग दे देते हैं फिफ्टी टॉप से फिफ्टी बॉटम से। क्लिक कीजिए, प्लस आइकन पे क्लिक कर लीजिए एंड यहाँ पे टेक्स्ट एडिटर जो है ड्रैग एंड ड्रॉप। स्टाइल पे आइए, सेंटर करिए एंड इसका वाइट कलर दे दीजिए। एडवांस पे क्लिक करिए, सेम जो मैंने बनाया था कस्टम वो कर लेना है, जितना आपको चाहिए उतना करके इसे सेंटर में कर लीजिए। अमेजिंग। और एक चीज़ बोलना नहीं है, सिक्स डॉट पे क्लिक करके इसे सेंटर में कर लेना। लेआउट पे आ जाओ, देखो जस्टिफाई कंटेंट सेंटर है ना, तो सेंटर कर लेना है। बटन चाहिए होगा इस, तो यहाँ पे आप चाहो तो यहाँ पे एक बटन ऊपर ला सकते हो, तो बटन इन केस आप आइकॉन्स लगा सकते हो। आइकॉन लगाओगे तो वहाँ पे अपनी कोई भी यूट्यूब की वीडियो अगर अपने हैं, मतलब उसको प्रमोट करना है उस वीडियो को, तो आप उस पर लिंक लगा सकते हो। जैसे कि यहाँ पे थोड़ा सा क्रिएटिव करो आप, प्ले वाली बटन लगा दो यहाँ पे इस टाइप की, और इसे इंसर्ट कर दीजिए और उसका कलर डाल दीजिए वाइट, और यहाँ लिंक लगा सकते हो आप। इसकी साइज़ को हम थोड़ी इंक्रीज़ करेंगे यहाँ पे सिक्सटी, ठीक है। स्टाइल पे अगर बस आपको यहाँ पे लिंक लगा देनी है तो लिंक इन द केस आप यहाँ पे लगाना चाह रहे हो, आ, हम आते हैं यहाँ पे यूट्यूब पे, ठीक है। यूट्यूब पे कोई भी एक लिंक को हम कॉपी कर लेंगे। सो, इस वीडियो में आप कुछ नया सीख रहे हो, कुछ नया आपको लग रहा है गाइस, तो आप उसके ऊपर कमेंट कीजिएगा। मेरे यहाँ मेरा चैनल है, तो चैनल सब्सक्राइब नहीं किया गाइस सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ओके। तो अभी मैं अपने वीडियो की ये वाली वीडियो डालूंगी, ठीक है। इसकी कॉपी कर लेते हैं लिंक, कॉपी लिंक एड्रेस, और यहाँ आकर के पेस्ट कर लेंगे, ठीक है। एंड ये हो गया। और सिक्स डॉट पे क्लिक करके थोड़ा सा हम पैडिंग बढ़ाएंगे ताकि और खूबसूरत लगे, सेवेंटी और ये सेवेंटी। सिक्स डॉट पे क्लिक करो, लेआउट पे आ जाओ और ये वाली हटा दो आप, आप इसको फाइव हंड्रेड कर दीजिए, ग्रेट।
ठीक है। अब हम आते हैं नीचे एंड यहाँ प्लस आइकन पे क्लिक करते हैं, फ्लैक्स बॉक्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम अपने बेस्ट चीज़ें लिखेंगे, जैसे कि हमारे फाउंडर्स के बारे में। अगर आपके फाउंडर हैं तो फाउंडर के बारे में आप लिख सकते हो, अदरवाइज़ अब हम Portfolio डाल सकते हैं, ठीक है। फाउंडर्स के सेक्शन आप कुछ ऐसा ही बना सकते हो जैसा कि हमने ये वाली बनाई। यहाँ पे फाउंडर की इमेज होगी और यहाँ पे उनके बारे में आप लिख सकते हो, ठीक है। उनका नाम या कंपनी पे वो भी है और कंपनी फाउंडर सीईओ और उस, उनके बारे में दो तीन लाइन लिखना है और किस चीज़ में एक्सपर्ट है वो चीज़, ठीक है। अब हम आते हैं अपने नया सेक्शन पे, वो हम बनाएंगे अपने Portfolio को। तो Portfolio के लिए मैंने नया कंटेनर ले लिया। यहाँ पे आपको ट्वेल्व हंड्रेड दे देना है वीद। एडवांस में आकर आपको यहाँ पे पैडिंग दे देनी है फिफ्टी फिफ्टी टॉप बॉटम से। प्लस आइकन पे क्लिक करिए और यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कीजिए और यहाँ पे हम लिखेंगे स्टाइल पे आइए, इसे सेंटर कर लीजिए एंड टाइपोग्राफी पे आकर के ट्रांसफॉर्म को यहाँ पर कैपिटलाइज कर लीजिए। प्लस आइकन पे क्लिक कीजिए और टेक्स्ट एडिटर। और एक बात अब ध्यान दे रहे हो, जब से हमने वो फॉन्ट ग्लोबल फॉन्ट को सेव किया है तब से हमारी वर्क्स बहुत ही स्मूथ हो गई है, है ना, समय भी कम लग रहा है। सेंटर कर लो, एडवांस पे कर लो और उसके बाद ये जस्ट कस्टम करके इसको आप यहाँ पे सेंटर कर लीजिए। ग्रेट, अमेजिंग। अब यहाँ पे हम दिखाने वाले हैं अपने वर्क्स, तो यहाँ पे आप लिखोगे प्रोजेक्ट। सो यहाँ पे आप लिखोगे फिल्टरेबल गैलरी। इस गैलरी में आप अपने projects को शो कर सकते हो, ड्रैग एंड ड्रॉप, ठीक है। इसमें अभी ये क्या है, आइटम्स सिक्स दिख रहे हैं। आप कॉलम यहाँ पे टू बना दो और यहाँ पे सिक्स दिखेंगे, आप फोर भी दिखा सकते हो आप। मैं यहाँ पे कॉलम जो बनेगा हमारा टू का बनेगा और यहाँ पे मैं आइटम सिक्स ही रखूँगी, मतलब हम छः का ही यहाँ बनाएंगे। और सभी इसके पीछे जो दिख रहा है ना आपको ये पर्पल कलर का, सब में इमेज होगा हमारा, ठीक है। और ये फिल्टर, फिल्टर है, तो फिल्टर अगर आप रखना चाहते हो तो रख सकते हो या आप हटा भी सकते हो। तो इसके ऊपर मैंने पर्टिकुलर वीडियो बनाया हुआ है, इसका लिंक आपको आउटर मिल जाएगा। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कैसे आप बना सकते हो। तो चलिए हम बनाते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आप क्या करिए, देखिए सबसे पहले यहाँ पे आइटम टू शो सिक्स है, हम सिक्स यहाँ पे प्रोजेक्ट दिखाने वाले हैं। अगर आपको ज़्यादा दिखाना तो आप यहाँ पे एट कर दीजिए, तो यहाँ पे आठ प्रोजेक्ट दिखा सकते हो, देखो, ठीक है। वैसे तो यहाँ पे एट रहेगा ही, एट मतलब आइटम टू शो एट रहेगा, बट यहाँ पे दिखाना कितना है सिक्स, तो इसका कंडीशन आपने नीचे रखा हुआ है, ठीक है। इसका कंडीशन नीचे हमने रखा हुआ है, वो उसके अकॉर्डिंगली होगी। तो आप यहाँ पे सिक्स ही करिए एंड कॉलम आप यहाँ पे फोर थ्री टू कर सकते हो। देखो यहाँ पे दिख रहा है तो हम टू ही रख सकते हैं। ग्रिड है और मेजनरी भी है, मेजनरी में कुछ ऐसा आएगा, देख रहे हो आप।
तो इस तरह से आप रख सकते हो। तो ग्रिड फॉर्म ही रखते हैं हम, ज़्यादा अच्छा लग रहा है। ओवरले, ओवरले आप देख सकते ओवर करके आ रहा है वो होगा। कार्ड अगर रखोगे तो कार्ड के फॉर्म में इस तरह से आएगा, तो हम कार्ड नहीं रखेंगे, हम ओवरले रखेंगे। स्लाइड इन अप या फैड इन, जूम इन, जूम कर आएगा, देखो, ठीक है। तो हम यहाँ पे स्लाइड अप ही रखेंगे, देखो, ठीक है ना, इस तरह से ज़बरदस्त लग रहा है। होवर ट्रांजिशन उसकी टाइमिंग कितनी होगी, 500 मिनी सेकेंड है, वो आप रख सकते हो। एंड नीचे आओगे टाइटल क्लिप, टाइटल को क्लिकेबल बना सकते हो अगर आपने इसको एक्टिवेट कर दिया तो। वहाँ पे ऐसे कि अभी होवर कर रहे हो तो कर्सर नहीं आ रहा ना, हैंड वाली कर्सर, तो अगर आप क्लिक कर दोगे इसको तो देखो यहाँ पे हैंड वाली कर्सर आ गई। तो इसको हटाते हैं हम लोग, नीचे आते हैं फिल्टर कंट्रोल्स पे आते हैं। तो यहाँ पे गैलरी आइटम सिर्फ एक कैटेगरी बनी हुई है, आप चाहो तो यहाँ पे तीन कैटेगरी बना सकते हो। एक होगा हमारी वेबसाइट डिज़ाइन की projects, ठीक है, उसके लिए हमने बनाया। एक हमारी बनेगी SEO की बन जाएगी, एक हमारी बनेगी ग्राफिक्स की बन जाएगी, ठीक है, ग्राफिक्स की बन जाएगी। इसमें आप अलग अलग एड्स ग्राफिक्स बनाते हो उसके लिए, ठीक है ना। एक ऑल ऑलरेडी यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। इनेबल फिल्टर पर अगर आप इसको डिसेबल कर दोगे तो नहीं दिखेगा, देखो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, अगर आप रखना चाहते हो तो रखो, नहीं तो आप ऐसे डिसेबल कर दीजिए। गैलरी आइटम्स पे आओगे तो गैलरी आइटम्स अब बनाने वाले जो आपको ये सारे आइटम्स दिख रहे हैं ये सारे गैलरी आइटम्स हैं, ठीक है। तो वीडियो प्राइवेसी मोड, अगर वीडियो रखना होगा तो वीडियो डाल सकते हैं यहाँ पे, तो हम वीडियो भी यूज़ नहीं करने वाले हैं। आप यहाँ पे देखो छः ही यहाँ पे है, हमने यहाँ पे आठ किया था ना, यहाँ पे हमने आठ किया था, तो आठ क्यों नहीं दिख रहा था, क्योंकि यहाँ पे आठ था ही नहीं आइटम, तो दिखेगा कहाँ से, है ना। अगर आप यहाँ पे उसको कर दोगे आठ तो अभी डिस्प्ले कराओगे ना यहाँ से एट, तो अभी तो देखो सिक्स ही दिखेगा, सिक्स लिखा हुआ है, और एट करोगे तो यहाँ पे एट दिखने लगेगा, ठीक है। जितनी आइटम रहेगी उतना ही दिखेगी ना। गैलरी आइटम पे आ जाओ और यहाँ से मैं दो हटा देती हूँ, उसके इमेजेस भी चाहिए ना हमें, तो गैलरी आइटम पे क्लिक करके और यहाँ पे हम अपने सारे आइटम्स के नेम, इमेज सब डालेंगे। सबसे पहले एक आया है गैलरी आइटम नेम, ये वाली पहली वाली नेम, ठीक है। कंट्रोल तो हम यहाँ पे वेब वेबसाइट डिज़ाइन ही रखेंगे, वेबसाइट डिज़ाइन, ठीक है ना। अगर रख दिया हमने तो अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक प्रोजेक्ट आएगा, ठीक है, यहाँ पे एक प्रोजेक्ट्स आएगा। तो एक बार कंट्रोल का नाम देख लेते हैं, सही रखा है ना हमने, वेबसाइट डिज़ाइन, हाँ ठीक है, नाम सही दिखना चाहिए। यहाँ पे जो आपने नाम डाला है वो नाम सही से दिखना चाहिए। गैलरी आइटम पे आ जाइए और यहाँ पे नाम डाल दीजिए। ओके, अगर यह प्राइस रेटिंग दिखाना चाहते हो तो दिखा सकते हो। देखिए इसमें रेटिंग्स भी आएंगी। अभी हम कौन सा कर रहे हैं, और ये वाली नाम चेंज करते हैं, इसका नाम इंडियन हम कर देते हैं, इंडियन वेनेतेज। ये एक मेरा प्रोजेक्ट है, तो देखो यहाँ पे आ गई। और रेटिंग्स यहाँ पे अगर 4.5 रहेगी, 4.5 इनेबल कैटेगरी यहाँ पे हटा दो, ठीक है ना। और यहाँ पे आप उसके बारे में लिख सकते हो, it's a kind of e commerce. तो इस तरह से मैंने कुछ यहाँ पे कंटेंट डाल दिए, आप देख सकते हो। ग्रेट। इसी तरह बाकी सब में भी डालना। हाँ, इमेज भी होगा यहाँ पे, देखिए नीचे स्क्रॉल करके नीचे आइएगा, यहाँ पे है इमेज, और इमेज पे क्लिक करिए और यहाँ पे आपको अपने प्रोजेक्ट का कोई भी एक डालना पड़ेगा इमेज। सपोज़ ये एक मेरा प्रोजेक्ट है और मैंने ये इमेज यहाँ पे डाल दिया। अब इसकी लिंक मैं मुझे डालना है तो मैं यहाँ पे लिंक भी डाल सकती हूँ। जैसे सपोज़ ये मेरे प्रोजेक्ट का ही है, ये मेरी प्रोजेक्ट है सपोज़ करो, और मैंने इसका लिंक डाल दिया यहाँ पे, तो कोई भी क्लिक करेगा यहाँ पे तो डायरेक्ट हो जाएगा मेरे वेबसाइट पे, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है बेहतरीन यहाँ पे अपने projects को डिस्प्ले करा सकते हो जिस पे आप काम कर रहे हो। तो अभी मैं नाम नहीं चेंज कर रही हूँ, सिर्फ यहाँ पे इमेज चेंज करूँगी ताकि हमारी वेबसाइट बहुत ही अमेजिंग लगे। तो यहाँ फटाफट मैं इमेज चेंज कर लेती हूँ, ठीक है। इसी तरह जैसे मैंने आपको बताया वैसे सब कुछ चीज़ें आप डाल दीजिएगा। मैं सिर्फ यहाँ इमेज चेंज कर रही हूँ। तो यहाँ मैं सिर्फ हमने डाल दिए चार, चार डाल दिए, दो हटा दे रही हूँ यहाँ से, ठीक है, दो हट गए। और ये आप देख सकते हो load load button, load more button, अगर आप चाहते हो बटन आ जाए, बहुत सारे प्रोजेक्ट आपने बनाए होंगे तो यहाँ बटन भी आ जाएगा, ठीक है। तो हमें हम बस हमें सिर्फ चार ही दिखाना है, इसलिए हमें देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। इसे डिसेबल कर दीजिए। स्टाइल पे आ जाइए। स्टाइल पे आकर के आपको बैकग्राउंड दिख रहा है, बैकग्राउंड हमें वाइट ही रखना है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसको रहने दीजिए। बॉर्डर कुछ भी नहीं देना। कंट्रोल पे आ जाओ आप, कंट्रोल को आप डिज़ाइन कर सकते हो। तो कंट्रोल में पैडिंग वगैरह तो ठीक ही है, मार्जिन भी सही है, बस आप एक्टिव जब कर रहे हो तो वो कलर दूसरी हो जा रही है, एक्टिव में बैकग्राउंड जो है वाइट हो जा रही है। तो आप यहाँ पर ये ले लो, लाइक इसका कलर आप वाइट ले लीजिए और बैकग्राउंड का कलर ये ले सकते हो। एंड नॉर्मल कलर में ये रहेगा टेक्स्ट का कलर, और इसमें कुछ भी नहीं रहेगा कलर में, ठीक है ना। ठीक है, जो नॉर्मल में सिर्फ ये ब्लैक कलर रहेगा और जैसे ही होवर करेंगे वो ऑरेंज बैकग्राउंड हो जाएगा और उसकी टेक्स्ट कलर वाइट हो जाएगी। बॉर्डर देना तो बॉर्डर दे सकते हो, मैं बॉर्डर नहीं दे रही हूँ। और यहाँ पर रेडियस फाइव लगा दिया मैंने।
ठीक है। और बॉक्स शेडो देना नहीं है। आइटम पे क्लिक करो, आइटम में यहाँ पे जो आइटम आपको दिख रही है ये सारे आइटम्स, इन आइटम्स का भी आप यहाँ पैडिंग और मार्जिन दे सकते हो, देने की ज़रूरत नहीं है। हम यहाँ पे फाइव इसमें रेडियस डाल देंगे। देखो रेडियस आ गई कर्व हो करके। Mouse over effects, mouse over कर रहे हैं तो ब्लैक कलर का ये बैकग्राउंड कलर आ रहा है, तो उसे आप डार्क भी कर सकते हो कुछ ऐसा, ठीक है। और इसमें भी टेक्स्ट का कलर वाइट आ रहा है, इसका कलर चेंज कर सकते हो आप, होवर कलर चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे होवर कलर आप दे सकते हो, ये वाली कलर देखो, ठीक है ना, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। सेंटर में रखना चाहते हो तो सभी ये सेंटर में आ जाएंगी इस तरह से। वीडियोज़ है, वीडियोज़ अगर ओवर इफेक्ट्स पे दिखाना है वीडियोज़, तो वीडियोज़ भी यहाँ पे अलग अलग हैं। ट्रांजिशन कितना पे होगा, बैकग्राउंड ट्रांजिशन, आइकॉन की साइज़ कितनी होगी, और फिर आइकॉन ओवर आइकॉन स्केल कितना होगा, सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं। तो अब हमें इसमें वीडियो नहीं डालना, जैसा आप जानते हो वीडियो तो यूज़ होता नहीं है, तो हमें डालना नहीं है। हाँ साइज़ है, आइकॉन्स की साइज़ है, वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। जैसे ये आइकॉन की साइज़ फिफ्टी है, इंक्रीज़ करोगे ये देखो इंक्रीज़ हो रही है, देखो, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसको छोटा रखेंगे और फिफ्टी रखते हैं। और फॉन्ट साइज़ आप देख रहे हो, देखो बड़ा हो गया, इसको हम छोटा ही रखते हैं, ठीक है। उसके बाद नो फाउंड टेक्स्ट, अगर कुछ है तो उसका टेक्स्ट का क्या होगा, आप यहाँ पे ये टेक्स्ट ले लो, ठीक है। अगर नहीं कुछ मिलेगा तो हमें नो फाउंड टेक्स्ट का एक यहाँ मैसेज आ जाएगा। और हमारे आइटम्स का जो टाइपोग्राफी वो हमने चेंज नहीं किया, तो ये हम चेंज करना है। जर्नल में आओ, यहाँ पे टाइपोग्राफी तो नहीं दिया हुआ है, कंट्रोल में यस यहाँ पे टाइपोग्राफी है, इसे आप एक्सेंट कर सकते हो, ये तो एक्सेंट नहीं करना, इसे टेक्स्ट में रहने दो, ठीक है। ये कंट्रोल वाले हो गए। आइटम्स पे क्लिक करो, आइटम्स में आपका नहीं दिया हुआ है। माउस ओवर इफेक्ट्स पे आ जाओ, इसमें टेक्स्ट है ना, हाँ टेक्स्ट है, इस पे क्लिक कर लो आप, तो देखो यहाँ पे आ गया। और यहाँ पे भी कर लीजिए, ठीक है, और देखिए आ गया। साइज़ छोटी कर लीजिए इसका, ये वी सिक्सटीन में ही है ना, इसे आप फोर्टीन कर लीजिए, तो देखोगे एक साइज छोटी आ गई। और इसको थोड़ा इंक्रीज़ कर लो आप, ये वाली। तो इस तरह से आपने यहाँ पे फिल्टरेबल गैलरी बना ली जो आपके projects की तरह काम करेगा। projects के आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, उसे आप यहाँ पर डाल दोगे, ठीक है। अगर आप चाहते हैं स्क्रॉलेबल बनाना अपने आ, उस लैंडिंग पेज को या वेबसाइट को। सो गाइस अब हम बनाने वाले हैं Testimonials के सेक्शंस। तो आप यहाँ प्लस एन पे क्लिक करो और फ्लैश बॉक्स पे एंड then यहाँ पे कंटेनर पे, एंड यहाँ पे विद आप ट्वेल्व हंड्रेड ले लीजिए और एडवांस में आकर के पैडिंग को अनलिंक करके यहाँ पे फिफ्टी टॉप से बॉटम से फिफ्टी।
और आप स्टाइल पे यहाँ पे इमेज ले सकते हैं बैकग्राउंड पे, और यहाँ बैकग्राउंड पे क्लिक करके इमेज को सेलेक्ट कर लीजिए। ठीक है, ले लिया आपने। सेम वही प्रोसेस करना है, सेंटर सेंटर, और यहाँ रिपीट को नो रिपीट एंड इसे कवर कर लेना है। ठीक है, ये हो जाएगा। एंड उसके बाद आप यहाँ पे प्लस आइकन पे क्लिक करिए, एक हेडिंग ड्रैग एंड ड्रॉप कीजिए और यहाँ पे लिखिए। ठीक है, लिख करके आप स्टाइल पे आ जाइए, सेंटर, और इसका कलर वाइट कर दीजिए। ठीक है, प्लस आइकन पे क्लिक करके यहाँ पे टेक्स्ट एडिटर ला देना है एंड इसे आप सेंटर कर लीजिए। उसके बाद एडवांस पे आकर के यहाँ पे इसे सेंटर करके कस्टम करिए। कस्टम में कितना लाइन चाहिए आप आपको वो आप यहाँ पर डाल दीजिएगा और इसका कलर वाइट कर दीजिए। ठीक है, बाकी ये सही है। अब आपको चाहिए Testimonials, तो प्लस आइकन पर क्लिक कर टेस्टिमोनियल सर्च कीजिए। टेस्टिमोनियल आपका ब्राउज़र वाला होगा। आप देखोगे टेस्टिमोनियल एक ई किट का है, एलिमेंट्स किट का, वो आप ले सकते हो। इसकी टेस्टिमोनियल मुझे ज़्यादा पसंद आती है, इनकी टेस्टिमोनियल आप ले सकते हो। ऐसे फॉर एग्जांपल ये ले सकते हो, ये वाली एक टेस्टिमोनियल है और एक ये वाली टेस्टिमोनियल है। ये टेस्टिमोनियल मुझे ज़्यादा पसंद है, ये आप ले सकते हो। टेस्टिमोनियल पे आओगे और यहाँ पे ये देखो इनका ये इन्वर्टेड कॉमा जैसा यहाँ पे आइकॉन है। तीन टेस्टिमोनियल यहाँ पे है, तीन टेस्टिमोनियल में आप यहाँ पर कंटेंट लिखिए। कंटेंट में सपोज करो मैंने यहाँ पे डाल दिया जैक, ठीक है। डेजिग्नेशन आप यहाँ पे डाल दीजिए वेब डिज़ाइनर, ठीक है, कुछ ऐसा मैंने लिख दिया। रिव्यू यहाँ पे लिखना है, रिव्यू सपोज करो मैंने यहाँ पे चैट जीपीटी का ही लिखा हुआ, वो कंटेंट मैं डाल देती हूँ जो यहाँ पे था। सपोज करो रिव्यू तो आप डाल ही लोगे। और इमेज डालना है, इमेज नीचे आओगे, क्लाइंट अवतार क्लिक करोगे और यहाँ से ले लोगे ये इमेज, ठीक है, इस तरह से आ जाएगा। यहाँ लोगो अगर उस कंपनी की लोगो होगी उन उन क्लाइंट की तो आप यहाँ डाल सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पर टेस्टिमोनियल बना लोगे। एंड यहाँ पे आप देखोगे जस्ट मैं इसको कॉपी पेस्ट करती हूँ, बाकी सारी चीज़ें जो है उसको रिमूव करके इसे बस कॉपी कर लेती हूँ, ठीक है। तो आपके यहाँ तीन टेस्टिमोनियल तैयार हो जाएंगे और इसे हम थोड़ा सा स्टाइलिंग करेंगे जो थोड़ा अप लेवल का हो। ये सब देख रहे हो बैकग्राउंड वगैरह, ये बैकग्राउंड हमें नहीं चाहिए, हम थोड़ा अलग रखेंगे। तो टेस्टिमोनियल हमारा तैयार हो चुका है। सेटिंग्स पे आप देखो यहाँ spacing left and right, left right से फिफ्टीन फिफ्टीन स्पेसिंग है, तो चलो ये ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, स्पीड भी वन थाउजेंड ठीक है, ऑटो प्ले है। एंड यहाँ पे आप देखोगे नीचे आओगे सो एरो, अगर आप एरो दिखाना चाहते हो तो इस तरह की एरो दिखेगी। आप ये एरो भी चेंज कर सकते हो, जो एरो रखना चाहते हो वो एरो यहाँ पर दिख जाएगी। तो हम इस एरो को भी छुपा देते हैं एंड डॉट्स रख डॉट रख सकते हैं, ठीक है। डॉट्स दिख रहे हो वहाँ पे, डॉट्स दिख रही हैं तो डॉट्स रख रख सकते हैं। पॉज एंड होवर, जैसे ही मैं होवर कर रही हूँ पॉज हो जा रहा है, तो ये ये फीचर मैं हटाना चाहती हूँ, मुझे नहीं चाहिए, ठीक है। गो प्रीमियम पे ये तो सारी चीज़ें प्रीमियम में है। स्टाइल पे आप आ जाओ और यहाँ पे लेआउट गैप, लेआउट मतलब कि पूरी ये जो टेस्टिमोनियल की लेआउट है इसमें जो आप गैप कर सकते हो, देखो तो ये गैप हमें नहीं चाहिए, हटा दीजिए आप। और नीचे आइए, रैपर कंटेंट स्टाइल, ये रैपर का स्टाइल हम कर सकते हैं। सो इसमें भी कुछ नहीं करना। डिस्क्रिप्शन साइड, डिस्क्रिप्शन में आप यहाँ पे टेक्स्ट चेंज कर लो। यहाँ पे जो हमने टेक्स्ट का फॉन्ट फैमिली चेंज कर रखा था, सेव कर रखा है, वो हम यूज़ कर लेंगे। टेक्स्ट का कलर यहाँ पे हम डाल सकते हैं थोड़ा ब्लैकिश ग्रे कलर में। रेटिंग्स आप डाल दीजिए, रेटिंग्स का कलर चेंज कर सकते हैं। रेटिंग्स का कलर आप ये, ये वाली कलर रख सकते हो एंड होवर का भी कलर चेंज कर सकते हैं, वैसा हमें देना नहीं है अभी, ठीक है। एंड कोट आइकॉन, कोट का आइकॉन आप देख रहे हो इधर है, इसका कलर आप डाल दीजिए ये वाली, तो देखो कलर चेंज हो गया, ठीक है। क्लाइंट, क्लाइंट पे क्लिक करोगे, क्लाइंट की जो यहाँ पे नेम है, नेम को हम चेंज करेंगे, एक्सेंट, एक्सेंट पे रखो या तो टेक्स्ट में जो आपने सेव रखा है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन को भी टेक्स्ट में रखेंगे बट इसकी साइज़ को हम छोटा कर लेंगे। जो डेजिग्नेशन है क्लाइंट की उसे थोड़ा छोटा करेंगे एक नॉर्मल साइज़ से, ठीक है। एंड उसके बाद क्लाइंट की इमेज है तो क्लाइंट की इमेज ऑलरेडी ठीक है, अगर उसको सेंटर करना तो सेंटर कर सकते हो, बट या good, well and good, left ही रखो, ठीक है। डॉट्स हैं, डॉट्स आपको यहाँ पे दिख रहे हैं डॉट्स, ये डॉट्स के यहाँ पे आ, ये है वीद है, तो वीद आप बड़ा रख सकते हो, छोटा रख सकते हो। तो मैं यहाँ पे इसकी वीद फाइव रखती हूँ, फाइव आई थिंक बहुत ही छोटा हो जा रहा है, एट ठीक है। हाइट भी ठीक है, चलो नीचे आ जाओ, चलो हो गया। अभी बस रैपर कंटेंट लेआउट पे आओ, लेआउट पे यहाँ पे जो बैकग्राउंड है इस बैकग्राउंड को हमें हटाना है, तो आप यहाँ बैकग्राउंड पे आकर के इसकी ओपेसिटी ज़ीरो कर दीजिए। <coughs> तो आप क्या देखोगे कि यहाँ पे जो बैकग्राउंड जैसे हट रहा है वैसे ही आपके सभी कंटेंट भी यहाँ पे छिप गए हैं। तो उन्हें आपको शो करने के लिए उनके सारे कलर चेंज करने पड़ेंगे। तो आप डिस्क्रिप्शन पे आ जाओ और इनके कलर को चेंज कर दो, वाइट कर दोगे एंड रेटिंग पे आकर के इसकी भी कलर आपको चेंज कर लेनी है। आप चाहो तो वाइट रखो या ग्रेज भी रख सकते हो, जो कलर आपको फिट करता है। एंड उसके बाद क्लाइंट पे आओगे, क्लाइंट पे उनका नेम, उनका डेजिग्नेशन, वो सब कुछ यहाँ पे कलर वाइट हो जाएगा एंड यहाँ पे डेजिग्नेशन भी हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा। इमेज यहाँ पे चाहो तो बॉर्डर लगा सकते हो इमेज के अंदर, तो इमेज में बॉर्डर लगाने के लिए सॉलिड चूज़ कर लो, देखो यहाँ पे आ जाएगा।
आप यहाँ पे टू लिख दीजिए और यहाँ पे इसको थोड़ा आप यहाँ पे ये कलर डाल सकते हो। ये थोड़ी क्रिएटिविटी आपके ऊपर डिपेंड करती है गाइज। सो क्रिएटिविटी आप करो और भी सुंदर बनेगा ये। और यहाँ पे इमेज की साइज़ अगर बड़ा करना चाहते हो तो बड़ा कर लोगे आप, देखो आप, तो इस ज़्यादा ज़्यादा ही अमेजिंग लग रहा है ना। तो ये आप रख सकते हो। मैं इसको थोड़ा और बढ़ा देती हूँ, वन फोर्टी तक कर सकते हैं, ठीक है। ये हो गया अमेजिंग। चलिए अब आप देख रहे हो यहाँ पे जो डॉट है वो बहुत नीचे आ रहा है, तो वो इसलिए आ रहा है क्योंकि इसी टेस्टिमोनियल के का ही ये पार्ट है डॉट। तो यहाँ से हम सिक्स डॉट पे आते हैं और यहाँ पे जो बॉटम में पैडिंग दिया था हमने, बॉटम की पैडिंग को वन हंड्रेड कर देंगे तो क्या हो गया, एडजस्ट हो जाएगा। देखो ठीक है ना, ग्रेट अमेजिंग। इसे आप पब्लिश कर लीजिए। उसके बाद गाइज हम यहाँ कुछ और सेक्शन बनाने वाले हैं। जैसे कि हमारा सेक्शन यहाँ पे कंप्लीट है, हमें कभी भी होम पेज पे पांच ही सेक्शन मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है जो मैंने आपको बता दिया है। पहला सेक्शन आपका Hero Section होता है जिसमें आपकी हेडलाइन बहुत ही कैची होनी चाहिए और आपकी डिस्क्रिप्शन, यहाँ पे कॉल टू एक्शन सिटी होना चाहिए, ब्रांड आप ऐड कर सकते हो जो एक्स्ट्रा में है। उसके बाद आपकी अबाउट, मतलब थोड़ी Creative About होनी चाहिए, क्या आप करते हो वो, एंड आपकी फाउंडेशन का अगर फाउंडर है तो उनका आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन डाल सकते हो, आपने अभी तक क्या काम किया है उसका टाइमलाइन बना दोगे। ये हो गया, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फर्स्ट में ये है, सेकंड ये है, थर्ड ये है, एंड फोर्थ में क्या आप projects किस तरह से किस में आप एक्सपर्ट हो वो आप यहाँ पर डाल सकते हो। एंड फिफ्थ जो है इम्पॉर्टेंट ये, एंड उसके साथ ये टेस्टिमोनियल भी, ठीक है। ये पार्ट अगर नहीं भी करोगे तो भी चलेगा, बट यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट Testimonials, ये Portfolio एंड आपका वर्क एक्सपीरियंस ये वाला, एंड आपकी बैनर्स, ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हो चुकी हैं। और मैं यहाँ पे और सेक्शन बताऊंगी जो आप ऐड ऑन कर सकते हो। एंड लास्ट में अगर आप Blog भी लिख रहे हो तो Blog भी ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए हम नीचे आते हैं। ब्लॉगिंग अगर आप लाइक चाह रहे हो कि Blog का भी पार्ट यहाँ पे कराऊँ तो वो अभी पॉसिबल नहीं है। उसके लिए आप ना डिजिटल मार्केटिंग का जो एजेंसी का मैंने वीडियो बनाया था उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा, तो वो आप जाकर ज़रूर देखिएगा, ठीक है। एंड तो यहाँ पे हम प्लस आइकन पे क्लिक करके फ्लैश बॉक्स पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ से कंटेंट ले लिया हमने, और यहाँ पे हम बनाएंगे कुछ अदर सेक्शन जो क्रिएटिविटी को इन्हांस करेगा और आपको और ज़्यादा प्रेजेंट करेगा कि आप करते क्या हो, why you are the best, ठीक है। और तो यहाँ पे विड्थ दे दीजिए ट्वेल्व हंड्रेड एंड यहाँ पे एडवांस पे आ जाइए, पैडिंग में अनलिंक करके फिफ्टी फिफ्टी कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आप प्लस आइकन पे क्लिक करो और यहाँ पे हेडिंग ला दो, और हेडिंग लाने के बाद आप जस्ट यहाँ पे लिखो थ्रो, यहाँ पे लिख कर इसको स्टाइल स्टाइल पे आकर सेंटर कर दीजिए, प्लस आइकन पे क्लिक करिए और यहाँ पे आपको text editor drag and drop कर देना है। स्टाइल पे आ जाओ, सेंटर पे क्लिक करो, एडवांस पे क्लिक करो एंड विद को कर दो कस्टम, सेंटर कर लीजिए और इसको थोड़ा ड्रैग करके इधर ला दीजिए, ये हो गया।
उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एक डिवाइडर लगा सकते हो। डिवाइडर आपने देखा था, यहाँ पे हमने बनाया था स्टार्टिंग में ही, तो डिवाइडर को आप सब जगह लगा सकते हो। ये डिवाइडर रहा, इसे आप कॉपी कीजिए, कॉपी कर लीजिए, नीचे आइए ड्रैग करके, और यहाँ पे इस, इसके पहले हेडिंग के बाद, ओ गॉड नहीं हुआ, ऊपर आ जाइए और जल्दी से नीचे आकर के इसके बाद अब आप प्लस आइकन पे क्लिक करिए, कंटेनर को ड्रैग एंड ड्रॉप करिए और उसके बाद प्लस आइकन पे क्लिक करके फिर से कंटेनर को ड्रैग एंड ड्रॉप करिए। होप आप कंटेनर के बारे में जान गए होंगे कैसे इसको यूज़ करना है, और मुझे बिलीव है कि आप कंटेनर से बहुत ज़्यादा फ्रेंडली भी हो गए होंगे। इसके पहले सेक्शन था, सेक्शन में थोड़ा बहुत ईजी हो गए थे, जब कंटेनर आया तो आपको परेशानियाँ होने लगी। तो अब इसमें ये सारी जो वीडियोस बन रही है सिर्फ सारे कंटेनर पर बन रही है, और नया देख रहे हो आप, ये सारे कुछ नए सेटअप्स हैं। तो इस होम मैं ऊपर में टॉप बार यूज़ कर रही हूँ, तो आपके केस में भी यही आ रहा होगा, कुछ चेंज मत कीजिएगा, जो नया फीचर आ रहा है उसे सीखिए, यूज़ करिए, इंप्लीमेंट कीजिए, क्योंकि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा इन्हांसमेंट है, स्मूथ डिज़ाइन बनेगी, जैसा आप चाहते हो कस्टम डिज़ाइन बना सकते हो। ठीक है, मेन वाले कंटेनर पे क्लिक करिए, इसको थोड़ा ड्रैग करके ऊपर ला लेते हैं हम लोग। तो मेन कंटेनर हमारा यहाँ पे है और इसे आप रो हॉरिजॉन्टल कर लीजिए और यहाँ प्लस आइकन पे क्लिक करके आपको यहाँ पे चाहिए वेक्टर इमेजेस। वेक्टर इमेजेस के लिए आप आ जाओ फ्री पिक पे, और हमने एक वेक्टर इमेज यहाँ से लिया था ना, तो यहाँ पे एक और वेक्टर इमेज ले लेते हैं, डाउनलोड कर लीजिए, एक ही जैसा दिख रहा है। ये यहाँ पे बहुत अच्छा फीचर है कि आपको ना एक जैसा ही वेक्टर इमेज मिल जाता है जो एक ब्रांड को इन्हेंस करता है। ठीक है, तो ये हो गया। एक और लेते हैं, कौन सा लेंगे, ये वाला ले लेते हैं। ओके ग्रेट, फ्री डाउनलोड, ये हो जाएगा। और हाँ, सभी को आप एक्सट्रैक्ट कर लीजिए, अदरवाइज़ आप यूज़ नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पे क्लिक करके इसे एक्सट्रैक्ट ऑल, एक्सट्रैक्ट, ठीक है, उसी तरह इसे आप से क्लोज़ करिए, उसी तरह ये वाला भी कर लीजिए, एक्सट्रैक्ट ऑल, अमेजिंग। चलो ये भी हो गया, ग्रेट। क्लोज़ कर लीजिए, क्लोज़ कर लीजिए, आ जाइए अपने डिज़ाइन पे। तो यहाँ पे हमें चाहिए इमेज, इमेज को यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप कर लीजिए, फिर उसके बाद इमेज पे क्लिक करिए और यहाँ पे जो हमने इमेज डाउनलोड की है उसे सेलेक्ट फाइल्स पे क्लिक करके डाउनलोड पे आ जाओ। दो फाइल्स अवेलेबल होंगे, आ, देखो आप यहाँ पे एक सिक्योर वाला होगा, इससे पहले ले लीजिए, और जो दूसरी वाली इमेज है उसको भी ले लेते हैं अपलोड फाइल्स पे क्लिक करके, बाद में कन्फ्यूजन हो जाएगा। तो डाउनलोड्स पे आ जाते हैं, सिक्योर तो ले लिया है, मैन थिंकिंग भी हो चुकी है, ये वाली ले लीजिए। ओके ग्रेट, तो पहली वाली इमेज को यूज़ कर लीजिए सेलेक्ट करके, ग्रेट अमेजिंग। एंड उसके बाद आप यहाँ पे हेडिंग को ड्रैग एंड ड्रॉप कर लीजिए, एंड देन आप देख सकते हो यहाँ पे आपके पास हाँ, बात आपको पता ही है कि हेडिंग के बाद आपको टेक्स्ट एडिटर ले लेना है, तो टेक्स्ट एडिटर भी ले लो, बाद में इसको डिज़ाइन करेंगे हम अभी। और एक बटन भी चाहिए, तो बटन के लिए आपने बटन बनाया था ऊपर, उसी बटन को कॉपी करके वहाँ पेस्ट कर दीजिएगा। तो इस बटन को कॉपी कर लेते हैं, कॉपी, नीचे आ जाइए और यहाँ पे पेस्ट कर लीजिए, ठीक है। और इस कंटेनर पे क्लिक करके इसे सेंटर कर लीजिए और यहाँ पे हम चलिए लिखते हैं, कंटेंट पे आ जाइए और यहाँ पे लिखिए वी मेक फ्यूचर मार्केटिंग, ठीक है, we make futures in marketing. And उसके बाद आप यहाँ पर इस कंटेंट पे क्लिक करो और इस कंटेंट को आप चाहो तो थ्री लाइंस में ब्रेक कर दीजिए, यहाँ पे कस्टम पे क्लिक करके, या नहीं तो एक काम कीजिए आप इसको डिफ़ॉल्ट छोड़ दीजिए, इसी को डुप्लीकेट कर लेते हैं, मतलब इसका एक तरह से डिस्क्रिप्शन थोड़ा लिखना पड़ेगा, ठीक है ना। और ये वाली क्लिक करके इसे सेंटर में नहीं रख करके हम इसे लेफ़्ट में रखेंगे और इसमें थोड़ा डिज़ाइन करेंगे, ये वाले को कर देंगे थोड़ा डार्क कलर और यहाँ पे फाइव कर लीजिए। और यहाँ पे कंटेंट में क्लिक करके हम यहाँ पे लिखेंगे चैट अस या कॉन्टैक्ट अस, ऐसा लिखेंगे कॉन्टैक्ट अस, और लिंक दे दीजिएगा कॉन्टैक्ट अस का ही, ठीक है ना, ये हो जाएगा ग्रेट। और ठीक इसी का डुप्लीकेट करिए, इसको डुप्लीकेट करके हम सिर्फ इसका सेक्शन चेंज करने वाले हैं। देखो डुप्लीकेट हुआ, अब बस सेक्शन को इधर ड्रैग करके इधर ला दो आप, देखो इस तरह से बस डिज़ाइन करनी है। अब बस इसके बाद आपको यहाँ क्लिक करके और यहाँ पे इसका टेक्स्ट चेंज कर लेना है, ठीक है। और इसका स्टाइल में आकर के इसे आप ना राइट साइड कर लीजिए और इसको भी राइट साइड, कंटेंट को भी यहाँ पे राइट साइड, ग्रेट। और ये भी बटन भी आप इसको स्टाइल पे आकर के राइट साइड, अमेजिंग। इमेज को चेंज कर लीजिए, इमेज आपने ऑलरेडी लिया हुआ है, अमेजिंग, ग्रेट, बहुत अच्छा बन रहा है हमारा डिज़ाइनिंग। तो ये हमारा डिज़ाइनिंग कंप्लीट हुआ गाइस। इसमें बटन्स को आप जो है अपने कॉन्टैक्ट अस पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो, अपने कॉन्टैक्ट अस पे रीडायरेक्ट कर सकते हो, ठीक है। बटन बनाया था हमने और यहाँ पे कॉन्टैक्ट का पेज आपको डाल देना है, जिससे वो उस पर जाकर रीडायरेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे अगर आप ब्लॉग पे काम कर रहे हो, ब्लॉगिंग लिखते हो, तो यहाँ पे ब्लॉग बना लीजिएगा। तो कैसे बनेगा मैं बता देती हूँ। प्लस अगर पे क्लिक करना अगर है तो, वैसे तो मार्केटिंग फील्ड पे जब कभी भी अगर, अगर आप एक एजेंसी हो तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं कि आप ब्लॉग लिखो, लेकिन आप चाहते हो कि एसईओ से भी हम अपनी वेबसाइट पे ट्रैफिक लाएं तो आप ब्लॉगिंग कर सकते हो। प्लस अगर में क्लिक करोगे यहीं पे रॉयल एडॉन्स आपको वो फीचर देता है। देखो रॉयल एडन्स की ये पोस्ट ग्रिड वाली ऑप्शन आ रही है, ड्रैग एंड ड्रॉप करोगे यहाँ पे जो भी कंटेंट लिखे होंगे वो ऑटोमेटिक यहाँ चले आएंगे। देखो मैंने लिखा हुआ है तो यहाँ पे चला आया है, ठीक है। तो मैं अभी इस सेक्शन को स्किप करती हूँ, ये हमें नहीं लेना, ठीक है। इसे आप पब्लिश कर दीजिए। सो गाइस ये हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हुआ। अब हम बनाएंगे इसे Responsive, जैसा कि आप देख सकते हो, है ना, सभी चीज़ें कंप्लीट हुई हैं। अब आप यहाँ पे Responsive करने के लिए टैबलेट पे क्लिक करो। टैबलेट पे क्लिक करोगे गाइस तो अपनी ऊपर की ओर आ जाओ एकदम। यहाँ पे सबसे पहले ये जो सबकी साइज़ ही आपको ऑप्टिमाइज़ करनी है। स्टाइल पे आ जाओ, साइज़ को छोटी करो आप, 45 दे दीजिए। देखिए साइज़ सही हो गया। क्लिक करिए इसके ऊपर, एडवांस में आकर जैसे इसकी जो हमने कस्टम विड्थ बनाई थी उसे आपको इन्हांस करना है, ठीक है। ठीक है, ये हो गया। इसी तरह ये वाली भी कर दो, अगर आपको ठीक लग रही तो रहने दो और नहीं ठीक लग रही तो इसको इंक्रीज़ कर दो आप। बाकी चीज़ें सही लग रही हैं, ठीक है। इसको आप थोड़ा ये कर सकते हो या यहाँ से मीन पर क्लिक करो और यहाँ पे इसे आप कॉलम कर दीजिए, इस तरह से हो जाएगा। एंड ये वाली भी सेम वैसे ही कीजिए, इसे आप कॉलम जो है कॉलम में करके कर दीजिए और इसे सेंटर में कर लीजिए। क्लिक करिए इसके ऊपर और यहाँ पे इसको 100 कर दीजिए, क्योंकि हमें 100 ही चाहिए, अदरवाइज़ क्या होगा कि सही से आएगा नहीं। और इसे परसेंटेज में डाल दीजिए, ठीक है, हो गया। नीचे आइए, ये इसको भी क्लिक करके सेम वैसा ही, ठीक है, हो गया। और यहाँ पे मेन कंटेनर पे क्लिक करके इसे आप कॉलम में कर लीजिए, हो गया। इमेज छोटा कर सकते हो, इमेज छोटा करना नहीं आता गाइस तो क्लिक करो इमेज के ऊपर, स्टाइल पे आ जाओ और यहाँ पे इमेज जितना चाहिए साइज़ आप उतना रख सकते हो, ठीक है, ग्रेट। नीचे आ जाइए, यहाँ पे भी वही करना है। यहाँ पे आप एक चीज़ और बता देते हो, अगर चाहिए अगर आपको ब्रेक करना है कोई भी जगह पे तो बी आर टैग लगा दोगे तो ब्रेक हो जाएगा, कुछ ऐसे, ठीक है। और इस पेंसिल पर क्लिक करके उस पता ही है क्या करना है, बस आप ड्रैग करके ऐसा कर दो, हो जाएगा। ये चीज़ सही है। और इस पर भी क्लिक करके आप सिंगल ही रखो, डबल नहीं रखना है। क्लिक करो आप, कंटेंट पे आ जाओ, Testimonials पे क्लिक करो, ये तो ठीक है। सेटिंग्स पे आ जाओ, सेटिंग्स में स्लाइड टू शो 1 रखो, स्क्रॉल भी 1 रखो, ठीक है, ये हो जाएगा। नीचे आ जाइए, सेम वैसे ही यहाँ पे भी, और ये कंटेनर पे क्लिक करके इसे आप रो हॉरिजॉन्टल कर लीजिए। कहाँ गया, ये रहा। मेन वाले कंटेनर पे क्लिक करके कॉलन वर्टिकल, अमेजिंग। सेम वैसे यहाँ पे भी, वर्टिकल, ठीक है, ग्रेट। तो ये आपकी डिज़ाइनिंग हो गई। वैसे ही आपको Responsive के लिए मोबाइल पे भी क्लिक करना है और सिर्फ आपको यहाँ पे टेक्स्ट की टाइपोग्राफी, यहाँ पे टेक्स्ट के साइज़ के ऊपर खेलना है, ठीक है। बाकी चीज़ें देखो आप ऑटोमेटिक यहाँ पे Responsive हो जाती हैं, सिर्फ आपको यहाँ पे टेक्स्ट के साइज़ के साथ खेलना है। थर्टी फाइव कीजिए, देखिए ऑटोमेटिक ये छोटा हो जाएगा। और ये वाली भी, इसको भी यहाँ पे, हम्म, ठीक है, नीचे आ जाओ, यहाँ पे भी इसको कर दीजिए, कितना है ये, थर्टी फाइव कीजिए और यहाँ पे वन पॉइंट टू या थ्री करिए, ठीक है। इसे हम कॉपी करके जहाँ यूज़ पड़ेगा हम वहाँ वहाँ यूज़ करेंगे। यहाँ पे करेंगे थर्टी फाइव कर लेते हैं, मैनुअली कर लेते हैं, नीचे आते हैं, यहाँ पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे तो ऑलरेडी बहुत ही बिग साइज़ है, फोर्टी फाइव करके देखिए, नहीं थर्टी फाइव, ओके ग्रेट। यहाँ पे भी क्लिक करिए, थर्टी फाइव, इसी तरह सेम यहाँ पे भी थर्टी फाइव, नीचे आइए, सब जगह सेम इक्वल यूज़ करना आपको, मिक्सिंग नहीं करना, ठीक है ना। और ये भी ध्यान रखिएगा लाइन हाइट अगर ज़्यादा लग रहा है तो आपको वन पॉइंट थ्री यूज़ कर लेना है। सेम यहाँ पे भी थर्टी फाइव, ठीक है। और इसकी देखिए ये वाली टेक्स्ट यहाँ पे सही से नहीं आ रही है, इसको ठीक कर लीजिए, ग्रेट। नीचे आ जाइए, ये सारी चीज़ें सही हैं, इस पर क्लिक करिए, स्टाइल पे क्लिक करिए और यहाँ पे इसको भी थर्टी फाइव यूज़ कर लीजिए। ये टेक्स्ट को एडवांस पे आ जाओ आप, ठीक है, हो गया। और सेम इसको भी थर्टी फाइव और ये कंटेंट अमेजिंग, इस तरह ये भी कंटेंट स्टाइल पे आ जाइए थर्टी फाइव, ये वाली भी कंटेंट थर्टी फाइव, चलिए हो गया, ग्रेट। ये हमारा Responsive भी हो गया। पब्लिश कीजिए और उसके बाद आप पेज पे आकर के इसे व्यू कीजिए। लाइव अब देखने वाले हैं हम कि हमारा डिज़ाइन अब तक कैसा बना है। ये होम पेज, ये हमारा होम पेज, इसको व्यू करते हैं, ओपन न्यू टैब। गाइस देखो आप, ये हमारा डिज़ाइनिंग कंप्लीट हुआ।
सो होप गाइज आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा और आपने बहुत ही कुछ सीखा होगा। ऐसे आपको बहुत सारे एलिमेंट्स पता चले होंगे कि हाँ हम ये सेक्शन बना सकते हैं अपने होम पेज में, और आपने उसे बहुत बेहतरीन रूप से अपना बना लिया होगा और उसे आप अप्लाई भी करने वाले, इम्प्लीमेंट करने वाले अपने बिजनेस को स्केल करने में और अपने होम पेज को बहुत ही अट्रैक्टिव बनाने में, ताकि आप अपने कस्टमर को ड्रॉ कर सको और अपनी सर्विस को पिच कर सको। गाइज ये होम पेज ही तो होता है ना जिससे आप अपने कस्टमर को ड्रॉ करते हो, अटेंशन ग्रैब करते हो और उन्हें अपने कस्टमर को क्लाइंट में कन्वर्ट करते हो, है ना। तो ये हमने होम पेज बनाया। ऐसा तो मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई है, जैसे कि आप डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी की वेबसाइट आप ले लो, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी एंड आपको आई बटन में मिल जाएगी, ठीक है। तो वहाँ पे मैंने हर एक चीज़ डिटेल में बताई थी, है ना, अगर आपने देखा होगा तो। और ये मैंने पर्टिकुलर होम पेज इसलिए बताया है ताकि बहुत सारे लोगों का डिमांड था कि आप होम पेज डिज़ाइन कैसे करते हो वो आप बताइए, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया और ये आपको बहुत पसंद आया होगा। पसंद आया ना, कमेंट में बताओ yes I like this video. अगर कोई डाउट है, कोई भी कन्फ्यूजन है, वो भी आप मुझे डाउट कमेंट पे लिख दीजिए। और कोई ऐसी कोई भी टॉपिक है जिसे आप चाहते हो कि मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊँ तो कमेंट में कर कमेंट में लिख देना और उसके ऊपर डिटेल वीडियो आ जाएगी। गाइस वीडियो अच्छी लगी है ना, लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then thank you so much and bye.